दोस्तों अगर आप UGCnet JRF की त्यारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना क्यूंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसा कोशन दिखाने वाला हूँ जो 2011 से लेके दिसंबर 2019 तक करीब 15-20 बार रिपीट हुआ है हाँ दोस्तों ऐसा कोशन दिखाने वाला हूँ जो आपको 15-20 बार रिपीट हुआ है 2011 से लेके दिसंबर 2019 तक और आगे आने वाले एक्जाम में भी वो कोशन रिपीट होने की पूरी-पूरी संभावना है तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना तो चलिए दोस्तों सबसे पहले में आपको वो कोशन दिखाता हूँ और उसके बाद में हम उस कोशन के वारे में डिटेल से बात करेंगे ये देखे दोस्तों ये UGC Net JRF Paper First June 2011 का कोशन पेपर है आप यहाँ पे देख सकते हैं और इसके अंदर में आपको कोशन दिखाने वाला हूँ जो रिपीट हुआ है ये देखे यहाँ पे ये देखे कोशन नमबर 36 आप यहाँ पे देख सकते हैं भारत के सक्ती खंडक में भाग की दृष्टी से उर्जा के स्तरोतों का सही करम हमें बताना है आप यहाँ पे देख सकते हैं यह कोशन 2011 के अंदर यहाँ पे आया है ठीक है और यही कोशन मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ की आगे किस तरह से रिपीट हुआ है अब यह देखे दोस्तों यह जुलाई 2018 का कोशन पेपर है और इसके अंदर मैं आपको कोशन दिखा रहा हूँ कोशन नमर 44 आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने फिर से यह देखे उर्जा स्तरोतों के सही करम की पहचान कीजी यहाँ पे इन्होंने पूछा हुआ है और वहाँ पे उन्होंने जो ऑप्षन है वो हिंदी में दे रखे थे सभी के सभी लेकिन यहाँ पे इन्होंने इंगलिस में दे रखे है कोशन वही है दोस्तों बिल्कुल डिट्टो कोपी कोशन है यह इनके नाम से आहरे लेकिन बस यहां पे इंगलिश में दिया हुआ और वहां पर उन्होंने हिंदी में दिया था और यहां पर हिंदी में वphones इनके नाम उपर दिवेजा से आप देख सकते हैं नवीकर्णिय उर्जा को इन Frankili claws और वहाँ पर सिधा उन्होंने नवी करनी है उर्जा लिखा हुआ था तो आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल डिट्टो कॉपी कोश्चन रिपीट हो रहा है बस हमें थोड़ा सा समझने की आव सकता है थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है और इस तरह से दोस्तों य इसके सुरुआत में चलते हैं 2012 से और देखते हैं कि किस तरह से कोश्चन रिपीट हुआ है और किस तरह से एक्जामिनर इस कोश्चन को घुमा फिरा के पूछता है और दोस्तों मैं बार बार आपको हमेशा एकी बात कहता हूं कि आप हमारे लिए ओल्ड डियर कोश्चन प उत्तपादन में नुवी करनिये उर्जा स्तरोतों का परतिसत कितना है यह हमें बताना है दोस्तों रिनिवल जो एनरजी है उसमें से यह कोश्चन है तो यहाँ पर आप देख सकते कि इन्होंने उसका परतिसत यहां पर पूछा हुआ है और परतिसत से आगे किस तरह से इंगलिस में देखना चाहे तो आप यहां पे इंगलिस में भी देख सकते हैं दोस्तों देखें कुशन नमर फोटी फाइव यहां पे दिया हुदा पर्शेंटेज सेयर आफ रिनिवल 2019 के अंदर यह कोशन आया है यह देखें यह दिसंबर 2019 का कोशन पेपर है और इसके अंदर कोशन नमर फोटी वन यहां पे आप देख सकते हैं निमिल लिखत में से कौन सा नवी क्रणिय प्राकरतिक स्त्रोथ नहीं है यानि कि रिनिवल एनरजी से देखें अभी हमने चार कोशन देख लिए चारो कोशन रिनिवल एनरजी से रिलेटेड थे लेकिन उनके पूछने का जो तरीका है वो थोड़ा बदलता हुआ जा रहा है लेकिन टॉपिक जो है टॉपिक एक है तो यहां पे हम इन्होंने पूछ लिया कि रिनिवल एनरजी के सोर्स कौन कौन से नहीं है वो हमें बताने यहां पे तो नमक जो है दोस्तों वो रिनिवल एनरजी का सोर्स नहीं है और जो यह डिक्टो कोपी दोस्तों यह जो निवी करने उर्जा का स्तरोत नहीं है यह डिक्टो कोपी क 2012 का question paper है और यहाँ पर यह देखे question number 33 देखे दोस्तो 33 निम लिखित में से कौन सा निवीक और ये प्राकरतिक संसाधन नहीं है यहाँ पर इन्हों ने इसका answer क्या दिया लवन दिया है और 2014 में क्या दिया था इसका answer नमक दिया था अब देखे नमक और लवन दोनों की दोनों से बिल्कुल डिक्टो कोपी बिल्कुल डिक्टो कोपी question repeat हो रहे हैं लेकिन हम फिर भी exam track नहीं नहीं कर पा रहे क्यूंकि इसका सबसे बड़ा reason यह है कि आप old year question paper नहीं करते और हम आपको बहुत बार कहे चुकाऊं की please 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 आप old year question paper कीजिए और दोस्तों हमने क्या किया है कि जैसे paper first के सभी topic की जो PDF है वो अलग-अलग करके जैसे कि आज तक research के जो question आए वो हमने अलग करके teaching के अलग है people and environment के अलग question है 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी shift के question paper हमने अलग-अलग करके हैं जिससे आप बिल्कुल असानी से पता कर सकते हैं कि कौन शेक ऐसे question है जो बार question paper में repeat हो रहे हैं तो अगर किसी भी दोस्त को वो PDF चाहिए तो वो study notes चाहिए old year question paper चाहिए तो हमसे ले सकते हैं लिंक आपको video description box में मिल जाएगा या आप हमें whatsapp number पे message कर सकते हैं whatsapp number आपको नीचे पट्टी में दिखाई दे जाएगा तो चलिए दोस्तों अब हम आगे बात करते हैं कि renewal energy से किस तरह से question repeat हुए हैं और किस तरह से इसमें से question पूछे जाते हैं दोस्तों जो हम वीडियो बनाते हैं repeated question की वो वीडियो आप जरूर जरूर देखा कीजिए क्योंकि उसके अंदर हम आपको हर topic के बारे में बताते हैं कि ऐसे कौन से topic के जिन में से question repeat ह होते हैं और आगे हम बात करते हैं यह देखे दोस्तों यह आ गया हमारा जून 2015 का question paper है और इसके अंदर यह देखे question number 52 निम लिखित में से कौन सा सयोजन नवी करणिया प्राकरतिक संसाधन प्रकट करता है नवी करणिये प्राकरतिक संसाधन प्रकट करता है यह हमें बतान में यह question दोवारा से फिर आ गया यहां पर तो दोस्तों आप देख सकते कि किस तरह से question repeat हो रही है और यहां पर आप English Hindi दोनों में इस question को देख सकते हैं यहां पर यहां पर हमने English में भी यह question दिया हुआ है और आगे हम देखते हैं कि आगे नवी करणिये उर्जा में से किस तरह से question आए है यह देखिए यह December 2015 का question paper आप यहां पर देख सकते हैं और इसके अंदर यह देखिए question number 53 भारत में भारत सरकार की वर्स 2030 तक नवी करणिये उर्जा की संस्थापित समता को कहां तक बढ़ाने की योजना है यहां पर इन्होंने उसका target कूझ लिया वी 2030 तक क् भारत सरकार तो यहां पर इसका जो answer है दोस्तों option number 4350 यहां पर इन्होंने दिया हुआ है तो आप देख सकते कि किस तरह से एक ही topic है नवी करणिये उर्जा उसमें से अलग अलग तरीके से question पूछ रहे हैं तो अगर हम एक topic को अच्छे से कर लेते हैं तो उसमें से किसी भी तरह का अगर question पूछता है तो हम बिलकुल असानी से दे सकते हैं answer और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारा question यह किस तरह से repeat हुआ है यह देखिए यहां पर जून 2016 का question paper है और इसके अंदर यह देखिए इसके अंदर question number 50 question number 50 देखिए वर्स 2022 तक बायो मास से करनी है उर्जा स्तरोत है रिनेवल सोर्च है energy का तो उसी मेंसे यह question आया हुआ है दोस्तों जो रिनेवल एनर्जी का जो topic है दोस्तों वो काफी थोड़ा सा बड़ा है तो उसमें से कम से कम 20 तरह के question निकलते हैं तो इसमें से भी बहुत question आये इस तरह के अभी मापको और दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से उनका लक्से पूछा हुआ है उन्होंने ठीक है तो इस वीडियो का पूरा देखना और दोस्तों अगर आपको हमरी वीडियो अच्छे लग रहे है तो प्लीज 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 इस वीडियो को like, comment और share ज़रूर कीजिए अगर आपको को ये वीडियो अच्छे लग रहे है तो प्लीज हमें comment करके बताईए कि आपको ये वीडियो कैसी लग रहे है और क्या हमें आगे भी और जो अलग जो दूसरे टोपे का उन पर ऐसी वीडियो बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए आपका comment मेरे लिए बहुत ज्यादा important है और आगे हम बात करतें दोस्तों ये देखिए ये है हमारा अगस्त 2016 का question paper है और इसके अंदर ये देखिए question number 44 यहाँ पे दिया हुआ है भारत सरकार ने वर्स 2022 तक सभी नवी करणिये उर्जा स्तरोतों से कुल विद्धुत उत्पादन में सोर उर्जा के कितने परतिश पूच लिया लग से पूच लिया दो हजार बाईस तक और पहले दो हजार बाईस तक पूचा था उससे पहले 2030 तक लग से पूच आप देख सकते हैं कि टार Eisen एक तरह से कुइशन पूचे जा रही है तो इस तरह से कोशन do रिपीट हो रही है और आगे हम बात करतें के दोस प्रियोजना से वर्स 2020 तक पावर उत्पादन का लक्से क्या रखा गया है तो यहाँ पे इस का अंसर टू दिया है फाइव गिगा वोट तो दोस्तों आप देख सकते कितने असान कोशन है और कितने डिट्टो कोपी कोशन रिपीट हो रहे हैं और अगर इसके बावजुद भ कैसे यह लक्से हो गए नवी करनी और जास्तरोत हो गए इसके बारे में हमने नोट्स भी बना रखे दोस्तों सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स बना रखे हैं वीडियोज बना रखे हैं और लाइव वीडियोज भी हम आपकी लिते हैं तो अगर किसी भी दोस्त को हमारा पेड कोर्स जोइन करना है तो आप हमारा पेड कोर्स जोइन कर सकते हैं उसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं वीडियोज देते हैं और सबसे बड़ी बात दोस्तों उसके अंदर हम आपको टॉपिक वाइज कोशन देते हैं जैसे कि आज तक research के जो question आचके वो अलग है teaching के question अलग है इस तरीके से सभी 10 unit के जो question है वो हमने अलग कर रखे हैं topic wise 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक और आगे हम देखते दोस्तों यही question किस तरह से repeat हुआ है और कुछ दोस्त ऐसा सोच सकते हैं कि यह question पहले repeat हो चुके अब repeat नहीं हो रहे तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों अभी मापको जोन 2019 और दिसंबर 2019 में भी दिखाने वालों की किस तरह से question repeat हुए है आगे हम देखते दोस्तों यह देखे यह जुलाई 2018 का question paper है और इसके अंदर यह देखे यह question तो हमने करी लिया स्टार्टिंग में मैंने आपको यह question बताया था किस तरह से repeat हुआ है 2011 में repeat हुआ है और यह 2018 में repeat हुआ है और आगे हम बात करते हैं कि किस तरह से question repeat हुए है यह देखे यह जून 2019 के paper start हो गए हमारे सामने और इसमें हम बात करते हैं यह देखिए 21 जून 2019 evening shift का paper है और इसके अंदर यह देखे दोस्तों यह question number 38 भारत सरकार 12 वर्स 2020 तक चत के ऊपर विद्यूत के लिए उर्जा पैनल संस्थापन का निर्धार्ण लक्षे क्या है इन्होंने फिर से क्या पूछ लिया दोस्तों target पूछ लिया नवी करणी उर्जा स्तरोत में से target पूछ लिया यहाँ पे इन्होंने तो दोस्तों आप देख सकते कि किस तरह से question repeat हो रहे हैं और यहाँ पे इन्होंने अगला जो यह देखिए यह 24 जून 2019 इवनिंग शिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर यह देखिए question number 44 आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्स 2020 तक पवन उर्जा से विध्यूत उत्पादन करने के लिए भारत सरकार ने क्या लक्षे निर्धारित किया हुआ है तो यहाँ पे एक वार फिर से question repeat हो गया है तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से question ditto copy question repeat हो रहे हैं तो आप सभी को मैं यही suggest करूंगा कि प्लीज आप हमारा paid course जोइन कीजिए उसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करवाते हैं उसके अंदर हम आपको यह सारी detail से अच्छे तरीके से बताते श्टडी नोट्स के जरिए और आगे हम बात करते दोस्तों यही question यह देखिए यह 25 जून 2019 evening shift का paper है और इसके अंदर question number 41 आप देख सकते हैं भारत सरकार दवारा वर्स 2030 तक भारत में विद्यूत सकती के कुल संस्थापित समता में नवी करणिये उर्जा की हिसे दारी का कितना लक्षे रखा गया है तो इसका जो answer है दोस्तो answer number V यानि कि 30% यहां पे रखा गया है तो आप देख सकते हैं दोस्तों नवी करणिये उर्जास तरोच से कितने question आज तक repeat हुए हैं और डिट्टो कोपी question repeat हुए हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों दिसंबर 2019 में किस तरह से question repeat हुए हैं इससे पहले दोस्तों यह देखी 26 जून 2019 इवनिंग सिफ्ट का paper है और इसके दरी यह देखी गैर नवी करणिये संसाधनों का chain हमें करना है यह दिखे चैन का एक question पहले भी आ चुका है 2015 में आया था मैंने साइद 2015 में आया था मैंने आपको दिखाया था तो यहां पे हमें जो नवी करणिये उर्जा स्तरोतर नहीं है उसके बारे में हमें बताना कौन-कौन से नहीं है यानि कि एक topic है हमारा नवी करणिये उर्जा यानि कि renewable energy उसमें से कितने तरह के question बन रहे आप बिल्कुल असानी से देख सकते हैं और अब आगे दोस्तों हमारे पास December 2019 के question paper और इसमें से देखते हैं इसमें से किस तरह से question repeat हुए है तो इसमें देखते हैं ये देखें दोस्तों ये 3 December 2019 morning shift का paper है और इसके अंदर ये देखे question number 45 आप देख सकते हैं भारत में विद्यूत उत्पादन में वर्तमान में निमिल लिखित में से किस उर्जा स्तरोत का हिस्सा निमंतम है सबसे कम हिस्सा किसका है वो हमें बताना है दोस्तों यहाँ पे तो इसका answer ये देखें यहाँ पे दिया है option number 4 नाभी के उर्जा का हिस्सा कम है तो आप कि आगे यह देखिए दोस्तों आगे हमारे पास आ गया यह तीन दिसंबर 2019 इवनिंग सिफ्ट का पेपर आप यहां पे देख सकते हैं और इसके दर यह देखिए दोस्तों कोशन नमर 38 भारत में लगबक कितने भूत आपि विध्यूत की संभावता है यह देखिए भूत आप यह उर्जा की कितनी संभावना है वो यहां पे इन्होंने पूछा और इसका आंसर इन्होंने एक दिया 10 गिगा वोट यहां पे दिया हुआ है तो आप देख सकते दोस्तों किस तरह से कोशन रिपीट हो रहे हैं और मैं अभी आपको इसके स्टडी नोट्स भी दिखा दू करीब 15 से 20 कोशन मैंने आपको दिखाए किस तरह से इसमें से रिपीट हुए है नवी करनिय उर्जास्तरोत में से और अब मैं आपको दिखाता हूं कि हमने किस तरह के नोट्स बना रखे ताकि आपको अच्छे से यह टोपिक समझ में आ जाए और दोस्तों इसके बारे में हम एक और वीडियो भी बनाने वाले हैं जिसके अंदर हमापको पूरा डीटेल से बताएंगे हर और कोशन के बारे में यानिकि थेडिकर वीडियो होगी अगली जो हमारी वीडियो होगी वो ठीक है अभी यह जो वीडियो थी यह केवल कोशन दिखाने की वीडियो थी और अब ही मैं आपको बस ये दिखाने वाला हों की हमने नोट्स किस तरह के बना रखें हैं ये देखें दोस्तों ये हमने पीफिल डेवलोपरमेंट एन एनवायरमेंट के स्टड़ी नोट्स बना रखें और इसके अंदर में आपको नवी करणिया उर्जा के जो नोट्स है वो टोपिक जो है वो आपको दिखा देता हूँ ये देखें नवी करणिया उर्जा रेनेवल एनर्जी का हमने नोट्स बना रखें यहाँ पे हमने आपको बता रखें कि नवी करणिया उर्जा क्या होती है और उसके जो में में जो पॉइंट है दोस्तों आप यहाँ पे लेवल पे जो स्थिति है वो भी बता रखे यहां पे हमने और उसके बाद दोस्तों यहां पे जो लक्से जो है देखिए नवी करणिया उर्जा के लक्से से आपने देखे कम से कम साथ से आठ कोशन रिपीट हुए है दिसंबर 2019 तक भी रिपीट हुए है तो उसमें हमने लक् से हैं 2022 तक क्या लक्से यह देखी यहां पे हमने लिखे हुए है और देखी पाउन उर्जा से क्या लक्से है और सोर ईज्जा से किया है सारी हमने यहां पर एक एक चीज not की हुए है और हिंदी- contact कि दोनों चीज़े हमने किया है दोस्तो अगर आप यह study notes लेना चाहे तो ले सकते हैं यह old year question paper भी ले सकते हैं दोस्तो हमने आप सभी के लिए special paid course launch किया हुआ है इसके अंदर दोस्तो हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं वीडियोज देते हैं 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते है topic wise जैसे कि आज तक research के जो question है वो लगए teaching के question अलग है इस तरह से सभी 10 unit के question हमने अलग-अलग करके हैं live mock test लेते हैं दोस्तो और इसके साथ आपको ये बताते हैं कि कौन से topic में कौन से question repeat हो रहे हैं बार-बार जैसे हमने आपको अभी बताया और इसके साथ साथ दोस्तो हम आपको फरी में 2012 से लेके 2019 तक old year question paper second भी देते हैं ताकि आप अच्छे से अपनी त्यारी कर सकें तो द जल्दी से जल्दी message कीजिए किस तरह से join करना है क्या process आपको पूरी जानकरी वहां पर दे दी जाएगी और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारी हमारा जो चैनल है निमीजिनेट परो सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गंटी का बटन जरू दबाई है ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके और दोस्तो इसके साथ साथ अगर आप फ्री में study करना चाहते तो आप हमारी एप निमीजिनेट भी डाउनलोड कर सकते हैं उसके अंदर आपको काफी तरह की चीजे मिल जाएगी स तो आप चाहे तो हमारी एप भी डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर में आप जाके एप डाउनलोड कर लिजी निमीजिनेट और वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमने इसका लिंक दिया हुआ है तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही और मैं उमीद करत किजिए शेर किजिए कमेंट किजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्य का सवागत हमारी यूटूब चैनल निमीजी नेटकर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं नवी करणिया उर्जास्तर होती यानिकी रिनेवल एनेर्जी सोर्चिज के बारे में दोस्तो इसके बारे में हमने एक सुभे वीडियो बता बनाई थी उसके अंदर आपको बताया उसके इसमें से कितने question आज तक हैं और किस तरह से इसमें से question पूछे जाते हैं ज्यादा तर जो question होते हैं बहुत अच्छे तरीके से जानने वाले हैं तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आ चुके हैं इसके साथ हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नमर पर contact कीजिए चलिए दोस्तों सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि नवी करने उर्जा होती क्या है ये हमें पता होना चाहिए कि renewal energy क्या होती है देखिए जो अर्जा के ऐसे stroke जो एक वार use करने के बाद दोबारा इस्तवाल करने के लायक हो उन्हें हम क्या कहते हैं नवी करने अर्जा stroke कहते हैं अब देखिए कुछ हम एक्जामपल लेके चलते हैं जिससे आपको बिल्कुल असानी से समझ में आ जाए जैसे कि हमारे पास सुरिय की किरने होती है तो उससे क्या है कि हम बार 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 electricity produce कर सकते हैं सुरिय की जो किरने हैं वो कभी खतम नहीं हो सकती इसी तरीके से जो पाउन चकी है हवा है हवा से हम बिजली बनाते हैं तो वो भी जल्दी से खतम नहीं होती और उसके बाद जैसे कि हमारे पास बायो मास है बायो मास है जैसे कि गोबर गेंस प्लांट की बात मेगरा की जाती तो उनसे भी energy produce की जाती है और उसके विपरी तगर हम बात करें non-renewal energy की यानि कि ऐसे energy sources जो एक बार यूज होने के बाद दोबारा यूज नहीं कर सकते इसे हम बिजली बना सकते हैं लेकिन एक बार पेटरोल को यूज करने के बाद हम उसे दोबारा यूज नहीं कर सकते और आपने सुना भी होगा कि पेटरोल जो हो धीरे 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 खतम होता हुआ जा रहा है अब हम इसमें ये देखते हैं दोस्तो हमारे एक्जाम के पाइंट ओफ व्यू से क्या इंपॉर्टन्ट चीज़े हैं अब देखिए जो नवी करने उर्जा स्तरोतकार जो उर्जा मंतरले बनाया गया है उसके आंकडों के मताबिक भारत के अंदर कुल अक्षे उर्जा उतपादन कितना है 8,96,602 मेगा वोट है और दोस्तों यहां पे एक चीज़ और मैं बता दो कि अक्षे उर्जा को हमने भी करने हैं उर्जा स्तरोत भी कहते हैं यह दोनों के दोनों सेम चीज़ है और एक और चीज़ जैसे इसके अंदर रजस्तान के अंदर सोर उर्जा से उतपादन किया जाता है इलेक्टरिसीटी का वो भारत का सबसे पहले नमबर पर रज्जे आता है और उसके बाद पर दोसरे नमबर पर आता है वो दोस्तों जम्मू एंड कस्मीन और तीसरे नमबर पर महाराश्टर का स्थान आता है जो रेलेवल एनर्जी परड्यूज करता है और इसके बाद जैसे और भी काफी सारी जानकर है हमने यहाँ पर दिविए आप ये सभी की सभी पढ़ लेना है एक बार और इसके बाद जैसे कुछ और महतोपूर्ण तथे हैं वो हम देख लेते हैं जैसे नमबर दो पर इन्होंने दिया है कुल स्थापित पाउन उर्जा समता के मामले में भारत दुनिया में चोथे स्थान पर आता है यानि कि पाउन चक्की वगरा से यानि कि पाउन से जो भी एलेक्टरिसिटी प्रड्यूज की जाती है वो भारत का चोथा स्थान आता है पूरी दुनिया के अंदर ये कोशन भी आ सकता है दोस्तों और उसके बाद में जैसे हम बात करें कि अप्शन नमबर चार इन्हों ने दिया है वर्त मान में भारत के पास नवी करनी स्त्रोतों से 58.30 मेगा वाट उर्जा उत्पादन की अक्षमता है अब देखिए भारत में जो भी हमारे पास नवी करनी उर्जा स्त्रोत है वो जो जितनी भी टोटल एनर्जी हम प्रड्यूज करते हैं चाहिए वो रिनेवल एनर्जी सोर्सीजों या नॉन रिनेवल एनर्जी सोर्सीज तो उसमें कितना भाग है दोस्तों 58.30 मेगा वाट है और अगर इसे परसेंटेज की बात करें तो दोस्तों 18.5 परतिसद इसका हिस्स है वो किसका है दोस्तों नवी करनी उर्जा स्त्रोतों से हम 18.5 परतिसदी या एनर्जी अपनी प्रड्यूज करते हैं उसके बाद में द उमीद है और उसके बाद में एक और जो चीज हमारे लिए इंपोर्टेंट है दोस्तों निसकर्ष में यह कहा जा सकता है कि भारत सिगरी ही अक्षे उड़ जाके अक्षेतर में दुनिया में एक उतकर्ष्ट स्थान हासिल कर लेगा और इसके उपर दोस्तों नई दिली के अंदर एक जो समेलन है उसका आयोजन हुआ था अंतराष्ट्रियस और इलाइन से सिखर समेलन हुआ था तो इसमें ये कोशन आ सकता है दोस्तों कि अंतराष्ट्रियस और इलाइन से सिखर समेलन कहां पे हुआ था तो कहां पे हुआ था ये नियू डैली के अंदर हुआ था इंग्लिस में भी दिए दोस्तों अगर आप इंग्लिस में पढ़ना चाहे तो इंग्लिस में भी इसको पढ़ सकते हैं और उसके बाद कुछ और मेन पॉइंट है वो भी हम देख लेते हैं अब देखिए इसमें एक और इंपोर्टेंट पॉइंट है वो हम देख लेते हैं द कितना है 35% कोईले का कितना है 55% परमानू उर्जा से हम इलेक्टरिसिटी अभी 2% बना रहे हैं और छोटे हाइडर और अन्य स्तरोतों से 8% इलेक्टरिसिटी परड्यूज की जाती है तो दोस्तों ये भी हमें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है इसमें से कोशन आ सकता है और इसके अंदर जैसे कि हम बात करें यहां पर एक और हाँ ये जो कोशन है दोस्तों ये कोशन आया था हमारे पहले एक्जाम में आ चुका है इन्होंने पूछा हुआ था कि 2027 तक नवी करनी अर्जा स्तरोतों से विजली की कुल अक्षमता कितनी है वो इन्होंने पूछी तो दोस्तों इसका अंसर 57 परतिसत था तो ये चीज हमें ध्यान में होना जुरूरी है उसके बाद दोस्तों 2027 के ब्ल्यूप्रिंट के अनुसार भारत का लक्षे नवी करनी अर्जा स्तरोतों से कितना है दोस्तों 25 गीगावोट है और 72 गीगावोट पन विजली से है और 15 गीगावोट दोस्तों परमानु उर्जा से है और अन्य अस्तरोतों से कितना है दोस्तों 100 गीगावोट इन्होंने दिया हुआ है तो दोस्तों ये दिया आप थोड़ा ध्यान में दे लेना क्योंकि इसमें से कोशन आने की पुरी-पुरी संभावना है millimeter और दोस्तों अगर इसके अंदर और क्या चीज़े हैं देश की कुल बिजली उत्पादन शम्ता में अक्षे उर्जा का हिस्सा 2022 तक बढ़ कर 18% तक पहुंच जाएगा और अभी कितना दोस्तो ये 7.8% तक है और आगे देखिए दोस्तो अक्टूबर 2019 तक जो विकाउंटिंग विगरा हुई थी उसके नुसार क्या है कि भारत के पास 31 मार्च 2030 तक 450 गीगा वोट का नवी कर्णिय उर्जास्तरोत लक्षे रखा गया है तो दोस्तो ये चीज़ हमें ध्यान रखना बहुत ज्यादा जुरूरी है पहले जो ये लक्षे था दोस्तो वो था 3.5 गीगा वोट था और अब कित अरे सेसे देखती हैं भारत सरकार ने नवी कर्णिय उर्जा स्थ्रोतो द्वारावर्स 2022 तक 145 गीगा वोट उर्जा उत्पादन का लक्षे निर्धारित किया है ये कोशन दोस्तो पहले आ चुका है की 2022 तक कितना लक्षे निर्धारित किया गया और उसके बाद दोस्तो ज सोर उर्जा से, 10 गिगावाट वायो उर्जा से और 5 गिगावाट छोटे जल विद्यूत उर्जा सेंत्रों का निर्धारित किया गया है और यहाँ पे जैसे हमने इंगलिश में भी दे रखा यहाँ पे आप देख लेना अगर किसी को यह ना पता चले कि पाउन उर्जा को क्या कहते हैं और जल विद्यूत उर्जा को क्या कहते हैं तो वो आप यहाँ पे देख लेना बिलकुल असानी से आपको समझ में आ जाएगा लेकिन एक चीज़ में आपको बार बार कहरा हूं कि यह जो पॉइंट है दोस्तो यह पॉइंट आप अच्छे से कर लेना क्योंकि इस में से अभी तक तीन से चार बार कोशन आ चुके हैं और आगे भी इस में से कोशन आने की संभावना है दोस्तो और भी यहां पे कई चीज़ दी हुई है आप यह असानी से पढ़ लेना बिलकुल असान है और यह पढ़ जरूर लेना दोस्तो क्योंकि यह काफी इंपोर्टन्ट है हमारे लिए और उसके बाद में अगर हम बात करें दोस्तो यह भी आप पढ़ लेना होती है सोल्र ofr से सो मेगावट की हम ने बात की थी और दोस्तों एक को यह पास बयो मास आएगा और फिर आएगा यह सायद समाल हाइड्रो पाऊर आएगा तो यह चीजे हाँ आप देख लेंा दोस्तो किसकी जो अक्षंता ज्यादा निरध़ की गई जैसे यह देखे यह मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर इसमें देख लेना दोस्तों इसमें से मैं बार-बार कह रहा हूं कि तीन से च्यार बार कोशन आ चुके हैं और एक कोशन इसमें से यह भी आया था कि जो नवी करने उरजास्तर होता उनको करम वाईज लगाई है सबसे ज्यादा जो टार्गेट अवो किसका रखा गया फिर किसका फिर किसका ठीक है तो यह दोस्तों यह काफी इंपोर्टन चीज नोट्स देते हैं प्लस में हम आपको 2012 से लेके 2019 तक ओल्ड पेपर कोशन देते हैं जै और उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि सभी सोर्क्सिज की मिलाके चले यानि कि वो रिनेवल हो चाई रोन नॉन रिनेवल हो तो उनसे कितनी एनरजी परडूज होती है तो वो पध्यान में दे लिना दोस्तों तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइ अब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज से हम पीपल एंड इन्वार्वेंट का टोपिक सुरू करने वाले हैं और आज हम बात करेंगे सुष्टेंड डवलपमेंट गॉल की और मिलेनि है और वैसे तो इसमें पहले वी कोशन आ चुके लेकिन इतने ज्यादा कोशन नहीं आये जितने 2019 के अंदर कोशन आये थे जून एक्जाम के अंदर तो दोस्तों ये टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि दिसंबर 2019 में इसमें से काफी वीडियोज देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने अलग रख हैं टीचिंग के कोशन अलग रख हैं कमनी के इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो कि सहस्तरावदी विकास लक्षे और मिलेनियन डवलेफमेंट गोल भी इसे कहा जाता है एक्जाम है एक्जाम के अंदर जो एक्जामिन रख किसी भी नाम से इसे पुकार सकता है तो हमें इन सभी के बारे में पता होना चाहिए अब देखते कि इसके अंदर क्या खास बात ह है देखिए सन 2000 में संयुक्त राष्टर संग के जर्नल एसेम्बली की बेठक हुई वहां उन्होंने सहस्तरावदी विकास लक्षे का प्रस्ताव पारित किया इन लक्षे को 2015 तक प्राप्त कर लेना था इसमें आठ लक्षे थे तथा एसोसियेटिड टार्गेट की संख्या अठारा थी अब देखिए इसमें से कई कोशन यहां पर बन रहे हैं कि इसकी जो सबसे पहली बेठक हुई थी 2000 के अंदर हुई थी इन लक्षों को 2015 तक प्राप्त कर लेना था और इन में से कितने लक्षे थे आठ लक्षे निर्धारित किये गए थे और एसोसियेटिड टा उन्होंने पूछावा था तो उसके अंदर 2000, 2010, 2015 और 20 अपसंदिया हुआ था तो यहां से हमें यह थोड़ा ध्यान में रखने की जरूरत है अब बात करते हैं इसके अंदर और क्या क्या चीजे हुई थी पृत्वी समेलन इसके अंदर क्या हुआ था इस दोरान यह समेलन ब्राजिल के रियो डीजनेरिया सहर में 1992 में हुआ था ठीक इसके 20 वर्षवाद रियो में ही 2012 में रियो पलस टवंटी के नाम से समेलन हुआ जहां यह तैह हुआ की क्योटो प्रोटो को 2020 तक ही जारी रखेंगे 2020 के बाद क्या करना है यह 2015 के पैरे समेलन में सभी देशे को था अब देखिए यह थोड़ी थोड़ी चीजी है थोड़ा ध्यान से समझने की जरूरत है यह प्रित्वी समेलन है दोस्तों यह सुस्टेन डवलेफरमेंट गोल से ही रिलेटिड है अलग विश्य नहीं है अब ही इसमें आगे बात करेंगे ठीक है तो एक बार इसको आप दोबारा से हम पढ़ लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आजाए देखिए इसमें क्या हुआ था यह समेलन कौन से समेलन प्रित्वी समेलन यह समेलन ब्राजिल के रियो डी जनेरिया सहर में 1992 में हुआ था और इसमें से भी कोशन आए है दोस्तों प्रित्वी समेलन कह हुआ था रियो डी जनेरिया समेलन है वो किसके लिए इस तरह के कोशन पहले आए हुए है ठीक इसके बाद 20 वर्ष बाद यानि कि 1992 के 20 वर्ष बाद 2012 में रियो प्लस 20 के नाम से समेलन हुआ जहां यह तैक किया गया कि क्योटो प्रोटोकॉल को 2020 तक ही जारी रखेंगी ठी कि 2012 में जो समेलन हुआ उसके अंदर क्या डिसाइड किया गया कि जो क्योटो प्रोटोकॉल है उसको 2020 तक जारी रखेंगी और 2020 के बाद क्या करना है यह 2015 के 25 समेलन में सभी देशों को तैद करना बिशाइड करना था कि हमें 2020 के बाद क्या करना है अब आगे देखते दोस्तों आगे क्या हुआ था सम्मिलन में यह भी तै हुआ कि संधरनी विकास लक्से यानि कि सुस्टेंड डवलप्रमेंट गोल जैसी कोई चीज लेके आएंगे इसके अनसंधान में सितंबर 2015 को सयुक् डवलप्रमेंट सम्मिलन में 17 सुस्टेंड डवलप्रमेंट गोल को अपनाया गया ठीक है जिसको सुरू करने की ती एक जोन 2016 है जिसको स्टार्ट करने की जो डेट रखी गई थी वो एक जोन 2016 रखी गई थी तथा गोल को प्राप्त करने की अंतिमती थी 2030 रखी गई थी इ इसमें से कोशन आया है दोस्तों में आगे दिखाऊंगा आप पूरी वीडियो देखना में आपको लाइव दिखाऊंगा कि किस तरह से इसमें से कोशन आये हैं तो अगर आप ये नोट्स लेना चाहे तो आप ले सकते हैं इसके लिए आप हमारा पेड़ गूरूप जोइन कर रखते हैं और आगे बात करते हैं दोस्तों आगे इसके अंदर जो में इंपोर्टेंट बात है आते 2030 तक सभी लक्षे पूरे हो जाए ऐसा संभव नहीं है इसलिए हम प्राथमिक इसलिए हम प्राथमिक्ता के अधार पर लक्षे को पूरा करेंगे अब देखिए ये चीज ध्यान रखने वाली है दोस्तों ऐसे इसामिनर कन्फ्यूज करने की कोशिश करता है कि वो कोशन पेपर में दे देगा कि 2030 के लक्षे है वो किस अधार पर रखे गए वो प्राथमिक अधार पर रखे गए हैं उनको हम पूरा नहीं कर सकते लेकिन उनको कोशिश कर गए कि उ और आगे इसमें किया है दोस्तों 2016 के बजट में संधरनी विकास लक्षों को पूरा करने के लिए रश्ट्रिय ग्राम सवराज अभ्यान नामक योजना लाई गई है ये इंडिया की बात है दोस्तों ये हमें ध्यान रखना जुरूरी है जिसके तहत सरकार ने 655 करोड रुप पास जो 17 लक्षे थे वो कौन कौन से थे वो हम देख लेते हैं वैसे तो यहां पर अपने पूरी की पूरी लिष्ट दिवे या पढ़ सकते लेकिन कुछ में में चीज़े वह हम देख लेते हैं इसमें क्या था कि भोक की समापती खाद्य सुरक्षा बहत्र पोशन और टिक दलम भी बन जाएगी और जैसे इसके अंदर लैंगिंग समानता प्राप्त करने के साथ ही महिला और लड़कियों को ससक्त करना ये भी इसका एक लक्षे है और इसमें काफी सारी चीज़े हैं वह आप पढ़ लेना दोस्तों और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों सह सहस्तरावदी विकास लक्षे वर्स 2015 के लिए आठ अंतराश्टी विकास लक्षे थे जो सहस्तरावदी घोचना को अपनाने के बाद 2000 में सह्तराश्टर के मिलेनियन सिखर सम्मेलन के वाद स्थापित किये गई थे अब देखिए इसके अंदर थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिस करना दोस्तों इसके अंदर क्या हुआ था वर्स 2015 में आठ अंतराश्टी विकास लक्षे थे ठीक है यानि कि 2015 में कितने अंतराश्टी विकास लक्षे थे आठ थे जो सहस्तरावदी घोचना को अपनाने के बाद निर्धारित किये गई थे और इसमें क्या था 2000 में सउयूंत राश्टर के मिलेनियन सिखर समिलन के बाद स्थापित किये गए थे कब स्थापित किये गए थे मिलेनियम सिखर समिलन जो हुआ था उसके बाद ये स्थापित किये गए थे और दोस्तो इसमें भी एक कोशन आया हुआ है इसमें से कि जो 18 लक्षे हैं वो एक्जामिनर कहीं से भी कैसे भी कोशन दे सकता है और आगे हम बात करते दोस्तों आगे इसके अंदर क्या है उस समय एक उस समय 191 स्युक्त राश्टर के सदस्य राज्य और कम से कम 22 अंतराश्ट्री संगठन 2015 तक निमलिकित मिलेनियर विकास लक्षे को प्राप्त करने में सा अंगठन थे उन्होंने भाग लिया था और इसके अंदर जो मेन मेन जो इंपोर्टेंट आठ लक्षे थे वो हम देख लेते दोस्तों इसके क्या आठ लक्षे थे एक था चरम गरीबी और भूख के अनमूलन के लिए प्रात्मिक शिक्षा के पूर्ण परतिवंद की उपल लेना ये काफी इंपोर्टेंट है हमारे लिए और उसके बाद हम बात करें दोस्तों अगर ये भी पढ़ना चाहिए तो आप ये भी पढ़ लेना अब भारत की स्थिती पे बात करें तो दोस्तों भारत में क्या है भारत ने लक्षित लक्षों में से HIV AIDS ग्रीवी सार्वज सार्वजनिक शिक्षा तथा सीशु मृत्युदर में निर्धारित मानकों को 2015 तक पराप्त कर लिया है अब यहां पर ये कोशन बनता है कि जो भारत है भारत ने कौन-कौन से लक्षे पराप्त कर लिये हैं तो एक है HIV AIDS ग्रीवी सार्वजनिक शिक्षा सीशु मृत्युदर इन मानकों को उन्होंने पराप्त कर लिया है जबकि अन्य लक्सों में भारत अभीवी पीछे रहे गया है तो ये चीजे हमारे लिए इंपोर्टन्ट है और अब ये देखते दोस्तों की सुष्टेन डवलपमेंट गौल और मिलेनियन डवलपमेंट गौल में से किस तरह से कोशन आये हैं ये देखे दोस्तों ये जुलाई 2016 का कोशन पेपर है इन्होंने डायरेक्ट पूछ लिया था कि सुष्टेन डवलपमेंट गौल किस वर्स तक प्राप्त करने का विसीष्ट लक्से रखा गया है अभी मैंने आपको बताया था कि 2030 तक इसका लक्से रखा गय है तो इसका असर ऑप्सन नमबर टू यहां पे आज जाएगा तो देख सकते कितना असान कोशन आया हुआ है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों ये जनवरी 2017 के अंदर कोशन आया था इसके अंदर इन्होंने कहा है कि कतन अभी कतन दी है तो ये देखते है कौन सा सही होगा क्या गल्थ होगा इसे मैं कहा है कि सबसे पहला ओप्सन ए सतत विकास मानौ समाज के कल्यान के संसाधनों का सरण नहीं करती यानि दोस्तो अगर आप चाहे तो यहाँ पे English में भी पढ़ सकते हैं जिन लोगों को हिंदी पढ़ने में प्रोलम है तो अब इन दोनों में हम देखते हैं दोस्तो अगर देखा जाए तो दोनों के दोनों बाते सही है अब देखिए सतत विकास मानव समाज के कल्यान के लिए महतो पर नहीं ये बात बिल्कुल सही है और दूसरी R है प्रयावरणिये दृष्टी से सही नीती प्रयावरण को सती नहीं पहुंचाती ये बात भी बिल्कुल सही है दोस्तो अगर हमारे सही रूल रेगुलेशन होंगे तो वो प्रयावरण को क्यो नुक्सान पहुंचाएंगे कभी नुक्सान नहीं पहुंचाएंगे तो ये दोनों के दोनों बाते सही है दोस्तो कोई भी बात गलत नहीं है लेकिन अब हमें इसमें क्या देखना है option number A दिया A और R दोनों सही है R A का सही सपष्टिकर्ण है या नहीं यह हमें बताना है अब देखें दोनों बाते सही है लेकिन R जो है A का समर्थन नहीं करती क्योंकि यह दोनों की दोनों चीज़े अलग है यहां related है लेकिन बिल्कुल जादर related नहीं है एक दूसरे का समर्थन नहीं करती यह sustain development goal है इसके अंदर बहुत सी चीज़े आती है और यह प्रियावरन की बात चल रही है यहां पे ठीक है तो दोनों की दोनों बाते सही है लेकिन एक दूसरे का समर्थन नहीं करती तो इसका जो option number two होगा ए और आर दोनों सही है लेकिन आर ए का सही सपरश्टी कर्ण नहीं है यह इसका answer आ जाएगा और उसके बाद हम देखते दोस्तों अगला question यह देखे यह हमारा 21-0-2019 को question आया था इसके अंदर इन्होंने कहा है कि सयुक्त राष्टर में वर्स 2010 में सहस्त राबदी विकास लाक से पारित किये गए थे अब यह देखे दोस्तों यह मैंने बात कही थी ना कि कब सुरू सुरु सुरुआत की गई थी उनकी सुस्टेन डवलपमेंट गोला उनकी कब सुरुआत की गई थी कब की गई थी 2000 के अंदर की गई थी लेकिन यहां पर यह क्या कह रहा है कि 2010 के अंदर की गई थी तो इसका जो कथन ए है यह गलत हो जाएगा अब दूसरे पर बात करते है विकास के लिए वैस्विक साजहेदारी को विक्सित करना सहस्त रागदी विकास लक्सों में से एक लक्सित था यह बात इसकी बिलकुल सही है दोस्तों तो यहां से अपना जो आंसर है वो उप्सन नमबर टू यानि कि केवल सेकंड राइट हो जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितने आसान कोशन आ रहे हैं कितने आसान कोशन आ रहे हैं और हम लोग वैसे डरते जाते हैं पता नहीं क्या आता है पेपर के अंदर हाई हो नहीं पाता हमारे अंदर ऐसा हुआ बना हुआ है लेकिन आप अपनी आँखों से देख लीजे ये कितने आसान कोशन आ रहे हैं तो दोस्तो थोड़ी सी हमें मेहनत करने की आवा सकता है आपका net plus grf दोनों के लियर हो सकता है और दोस्तो अगर आप अच्छे से study करना चाहते हैं तो मैं आपको recommend करूंगा कि आप हमारा paid group join कर सकते हैं उसके अंदर हम आपको बहुत अच्छ के तरीके से हो जाती है और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के question आए हैं अब ये देखिए दोस्तों ये question आया था ये भी हमारा 21-2019 को ही आया था इसके अंदर इन्लोंने क्या कहा है which one of the following conference समीती is also known as UN Conference on sustained development देखिए sustained development के उपर कौन सी समीती या conference हुई थी वो ह हमें बताना है ये हमने पढ़ा था दोस्तों अभी पढ़ा आपको ध्यान में हो तो रियो प्लस टवंटी की बात की थी मैंने दो से तीन वार इसका नाम आया था तो दोस्तों आप देख सकते कि कितने असान question आ रहे हैं अगर हम अच्से से study करें तो बिलकुल असानी से जून को ये आया था question इसके अंदर क्या कहा गया है विच ओधा फ्लोविंग आर प्राइटी एरिया इन रिलेशन टू दा सुस्टेन डवलपमेंट गोल सुस्टेन डवलपमेंट गोल की क्या प्राइटी है वो हमें पता करना है और अगर यहां पे आप देखे तो यह गरीबी नहीं यह बात हम कहे सकते हैं उसके अंदर गरीबी कम करने की बात कही गई थी सुन्य भोक यानि कि जो भोक मरी है आज के टाइम में उसे कम से कम करने की हमारी कोशिस की गई थी और आगे है सहरी करन को कम करना यह बात डाउट गया है दोस्तों यह बात उसमें नही कही गई थी कि जो अर्बन एरिया है सीटी है उनको कम किया जाए यह नहीं कहा गया था और उसके बाद में हैं जैसे ऑप्सन नमबर डी शांती न्याएं और मजबूत संस्था है यह बात भी इसकी बिल्कुल जही है तो इसका जो आंसर है दोस्तों ऑप्सन नमबर फॉर एब कोशन यहां पर आ रहे हैं तो दोस्तों आज के लिए वसी इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और घंटी का वटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का वटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम पेपर फर्ष्ट में प्यूपल एंड एन्वाइरमेंट के अंदर एन्वाइरमेंट और एको सिस्टम के वारे में पढ़ने वाले हैं दोस्तों वैसे तो मैं हर बार आपको एक बात कहता हूँ कि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टन होने वाली है तो दोस्तों आज ऐसा कुछ नहीं है ये हमारी एक बेसिक वीडियो है इसके बारे में हम जो एन्वाइरमेंट और एको सिस्टम है उसके बारे में बेसिक चीज़े करने वाले हैं और इसमें से आज तक बहुत ज़्यादा कोर्शन नहीं आया है दो तिन कोर्शन आया है कोई ज़्यादा कोर्शन इसमें से आज तक मैंने नहीं देखे लेकिन फिर भी हमें basic knowledge के लिए इन सभी चीजों का पता होना जरूरी है कि ecosystem क्या होता है और ecosystem में क्या-क्या चीजे होती है तब ही हम आगे की जो वीडियो है वो पूरे अच्छे तरीके दोस्तो श्योर net और जरफ लेने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के study notes देंगे वीडियोस देंगे 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question पेपल देंगे जैसे कि research के जो question आउसके वह हमने अलगी हुए teaching के अलग है, communication के अलग है इसके साथ साथ दोस्तों आपको इस course के अंदर live mock test मिलेंगे अगर आपका किसी भी तरह कोई स्वाल जवाब होता तो आप हमें वर्सप के जड़िये भी पूछ सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको old year question paper second भी देंगे 2019 तक, तो किसी भी दोस्तों हमारे course जोइन करना है तो आप हमें इस WhatsApp नमर के मैसेज कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम यह जानते हैं कि प्रियावरन होता क्या है देखे प्रियावरन को English में environment कहते हैं और जो दो सब्दों से मिलकर बना है अगर हिंदे में हम बात करें तो परी जो हमारे चारो और है उसका मतलब है परी और आवरन जो है, यानी कि जो हमने ओर्ड रखा होता है यानी कि जो हम जिसके चारो और से हम घिरे हुए होते हैं तो उसे हम कहते हैं प्रियावरन और देखे अगर simple भासा में समझे तो प्रयावरण का मतलब ये होता कि हमारे आसपास surrounding जो भी चीज़े है वो प्रयावरण के अंदर आते है चाहे वो निर्जीव हो चाहे वो सजीव हो चाहे कैसी भी हो हमारे चारों और चाहे living thing हो या फिर non living thing हो सभी को हम include करते हैं English में भी ये दिया हुआ है और आगे हम देखते हैं दोस्तों की जो प्रयावरण है प्रयावरण के क्या क्या component है और किस से बना हुआ है अब बात करते हैं दोस्तों पारी तंतर यानि की ecosystem या फिर पारिस्थितिक तंतर ecological system के बारे में दोस्तों इसमें से एक question जरूर आया थ पहले इसमें ये पूछावा था कि पारितंतर यानि की ecosystem सब्द किसने इजाद किया था किसने बनाया था तो इसके बारे में एक question आया था तो वो हम जरूर देखेंगे तो सबसे पहले हम ये देखते हैं दोस्तों की ecosystem क्या होता है ecology क्या होती है अब इसके अंदर देखिए क् प्राकरतिक इकाई है जिसमें एक 76 विशेस के सभी जीव जीवधारी अरतार्थ पोधे ज्यानवर और अनू जीव सामिल है यानि कि एक ऐसा structure जिसके अंदर सभी जीव जन्तों सामिल है उसे हम क्या कहते हैं इको सिस्टम कहते हैं जिनके अंदर सजीव चीजे सामिल हो और हो सकती है चलिए इसे हम आगे समझने की कोशिस करते हैं जो कि अपने एजयविक प्रयावरन के साथ अंते किरिया करके संपूर्ण जयविक इकाई बनाते हैं जैसे कि आपको एक उधार्ण के जरीए समझाता हूं जैसे कि ये खरगोस हो गया खरगोस के चार और सभी तरह क कहेंगे और यहाँ पर हमने जैसे इंगलिस में भी दिया है आप इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं अब देखें इसमें जो इंपोर्टेंट चीज़ वो क्या है एको सिस्टम का नाम सरोपर्थम एजी टेंस्टले ने 1935 चपन के अंदर दिया था ये कोशन दोस्तों पहले आ कि इको सिस्टम नाम किस ने दिया था तो किस ने दिया था ए जी टेंस लेने दिया था उन्होंने इस्से परिवासित करते हुए लिखा है पारिस फित्य तंत्र वह तंत्र है जिसमें प्रीयावरन के जैवत अत्वम एजक कारक अंतर-संबंधित होते हैं यानिकि थे उन्होंने एको सिस्टम को अलग अलग नामों से पुकारा था आप यहां पे देख सकते इन सभी को पढ़ लेना दोस्तों फिर भी आप एक वारी से जरूर देख लेना और आगे हम बात करते दोस्तों जैसे एको सिस्टम के जो नाम है उसको अच्छे से और समझने की कोश जिसका अर्थ है प्रेावरण jadi oe chemicals का प्रेयाई है जिसका अर्थ है यह थोड़ी क सीजजी है दोस्तों और गर अब एक सिस्टम जैसे के हमने बात की ये काफी तरह की चीज़ों से मिलकर बना हुआ है तो वो सभी चीज़े हम जानने की कोशिश करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों ऐ जैवी की आप भोतिक परियावरन इसको इंगलिस में अगर हम बात करें तो ऐ बायोटिक और फिजिकल एनवार्मेंट कहते हैं इसके अंदर क्या आता है दोस्तों हमारे पास सबसे पहले आता है सथल मंडलिया परियावरन आता है उसके बाद में आता है हमारे पास वायू मंडलिया परियावरन और फिर आता है जल मंडलिया प्रियावरण आता है इन तीनों के बारे में हम डिटेल से आगे पढ़ेंगे और उसके बाद में दोस्तों जैसे कि हमारे पास आता है जैविक प्रियावरण यानि कि living thing जो प्रियावरन होता है वो यानि कि biological environment इसके अंदर क्या आता है वनस्पती प्रियावरन आता है जन्तु प्रियावरन आता है इसके अंदर अब हम जैसे बात करें कि एजैविक प्रियावरन है एजैविक प्रियावरन क्या होता है इसके वारे में हम अच्छे से सम परदी पड़ रही है तो इसे भी हम क्या कहेंगे एजविक प्रयावरन कहेंगे और जैसे कि हमने बात की थी कि जो हमारा एजविक प्रयावरन वो किस किस से मिलके बना है मृदा हो गया वायू हो गया जल इतियादी हो गया तो इनके बारे में हम थोड़ा डिटेल से जानने क की कोशिश करते हैं अब देखे सबसे पहले हम बात करते हैं वायू मंडल की यानि की एटमस्फेर की बात करते हैं अब वायू मंडल के अंदर काफी तरह की गैसे होते हैं और हम सभी और से लगभग गैसों से घिरे हुए हैं और इसके अंदर दोस्तों उपस्थित गैसे पोद हैं उनके लिए बहुत ज्यादा वो जरूरी है और जो हमारा वायू मंडल है दोस्तों उसको कई भागों में डिवाइड किया जा सकता है और वायू मंडल के जितने भी भाग है जितने भी पार्ट है वो हम आगे की वीडियो में समझेंगे इसके बाद दोस्तों जैसे क हमारा वायू मंडल है वायू मंडल से और भी काफी तरह की चीज़े होती है जैसे हमारा जीवन चकर चलता है सारी के जो बनावट होती है और आगे हम जैसे बात करें की जल की बात करें वोटर की बात करें तो वोटर हमारी प्रिथवी पर बहुत ज्यादा वोटर है जल प् water को हम कई तरह से अलग-अलग रूप में परिवर्टित कर सकते हैं और इसके अंदर दोस्तों जो हमारा जल होता है उसके अंदर क्या होता है oxygen होते हैं carbon dioxide होते हैं तो था कुछ जो नोट से हमारा इतना ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं इसके अंदर बिल्कुल basic चीजे हैं जो हम पीछे पढ़ते हुए आ रहे हैं नमवी दस्वी ग्यार्वी क्लास में हमने पढ़िए वही सारी चीजे हैं मिट्टी क्या होती है पानी क्या होती है मृद्दा क्या होती है सारी चीजे वही है दोस्तों और जैसे कि यहां पे इन्होंने मिट्टी की बात कही है अब देखिए जो मिट्टी जो होते हैं वो हमारी धर्टी के सबसे उपर की जूप पार्थ होती है और इसमें काफी तरह के खनीज बदार्थ हम उगाते हैं फसले वगाते हैं मिट्टी हमारे पास जैविक संगठक यानि की बायोटिक कमपोनेंट अब देखे बायोटिक कमपोनेंट के अंदर क्या है सबसे पहले हम बात करते है पादप फिर जीव और फिर सुक्षम जीव अब बात करते है जैसे पादप क्या होता है प्लांट होता है पास अब देखिए इसके अंदर जितने भी हमारे पेड़ पोधे वो सारी चीजे इसके अंदर समलित होती है और जो पेड़ पोधे होते हैं वो हमें पता है दोस्तों ज्यादत तर अपना भोजन खुद बनाते हैं ये अपने आप अपने भोजन का निर्मान करते हैं और उसक काफी तरह के हो सकते हैं वह सौबर भौजन किसी और पर निर्भर होके प्राप्त करें तक देखी यह शारी चीजंगे हमने पहले बढ़ी हुए है कोई ज़्यादा मुस्किल नहीं इसके अंदर अब देखी जैसे कि हम यहाँ पर बात करें कि अधिकांस जीव पर पोशी होते यानि कि वो दूचरे पर निर्भर होते सब पोशी जीव अपने आहर का निर्मान सव्यम करते हैं पर पोशी जीव अपने आहर है तो अन्य साधनों पर निर्भर रहते हैं और उसके बाद में जैसे कि इनके जीवों के बारे म जीव जन्तु की डेथ हो गए है वो उनको खाके अपना जीवन चक्र चलाते तो उन्हें हम क्या कहते हैं मर्द जीवी कहते हैं उसके बाद है दोस्तों हमारे पास पर जीवी वे जीव जो अपने आहार है तो अन्य जीवित जीवों पर निर्भर रहते हैं उसे हम क्या कहते है परजीवी कहते हैं और प्राने संभोजी अब ये देखें ये किस तरह के होते हैं वे जन्तु जो अपना अहार अपने मुख दवारा गरहन करते हैं सभे बड़े जन्तु इसी सिरेनी के अंदर आते हैं और उसके बाद में जैसे हम बात करें सुक्षम जीवी की सुक्षम काफी प्राने संभारा जेखें से कि कोई पौधाया है वो डैथ होगी फिर कोई जिव जन्तु उसकी डैथ होगी तो इसको गलास रडाके उसे जो बिलकुल खतम हो जाता है उसके बाद में जो अपना भोजन इन्तियार करते हैं उसे हम क्या कहते हैं सुक्षम जीवी कहते ह और उसके बाद में एक और जो चीज हमारे पास important आते हैं च्बश करिकों हमारे पास उर्जा-sangatak का मतलव ये है कि जैसे हम सूरिये से हम अपने उर्जा बना रहे हैं बने जैसे कי हमारे पास चुम्बक है चुम्बक से भी काफी तरह की एनरजी बनाए जाती है तो इसे हम क्या कहते जोस्तो अर्जा संग्टक कहते हैं और आजकल जैसे के हमने देखा कि पवन चक्यों के द mystery ख़ें भी बहुत जयादा अर्जा बनाए जाते हैं इन सभी को हम क्या कहेंगे उर्जा संगटक कहेंगे तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही और आज वैसे कोई खास वीडियो नहीं थी बस नॉर्मल वीडियो थी हमें आगे की चीज़े समझने के लिए तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थेंग द सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम पेपर फर्स्ट के अंदर एन्वायरमेंटल पॉलिशन करने वाले हैं और दोस्तो इसमें से आज तक बहुत से कोशन आये हैं और ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इस में से जैसे मैं बता रहा हूं कि काफी कोशन आज तक आये हैं और आगे की वीडियो में आपको लाइव दिखाऊंगा कि किस तरह से इन में से कोशन आये हैं लेकिन वह कोशन करने से पहले हमें एन्वायरमेंटल पॉलिशन के वारे हम ब देंगे 2012 से लेके दिसम्मर 2019 तक सभी शिट के कोशन पेपल देंगे जैसे कि रिसर्च के जो कोशन आज को हमने अलगी हुए टीचिंग के अलग है इसके साथ साथ दोस्तों आपको स्पोर्स के अंदर लाइव मोग टेस्ट मिलेंगे अगर आपका किसी भी तरह कोई सवाल तो आप हमें वर्सप के ज़िए भी पूछ सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको और लियर कोशन पेपर सेकंड भी देंगे 2019 तक तो किसी भी दोस्तों हमारे कोशन जोइन करना तो आप हमें इस वर्सप नमर के मैसेज कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रयाव रणिया पर्दूसन होता क्या है देखे पर्दूसन आम भासा में अगर हम समझे तो मानाओ के दवरा जो वी कारिये किया जाता है उसे कही ना कहीं पर्दूसन होता है चाहे वो भवन निर्मान कर रहा हो या गाड़ी प्रदूसन हो सकता है और उसके बाद जैसे कि दोस्तों अगर हम प्रदूसन की डेफिनेशन की बात करें तो मानाओ गती वीधियों के फल्सवरूप प्रयावर्ण में एवांचित पदार्थों का एकत्रित होना यानि कि मानाओ की ऐसी कोई भी गती विधि जिससे के इंपोर्टेंट ब़ाते हैं वह देख लेते हैं जो हमारे एक्जाम के पाइंटो फ्यीव से अब दोस्तों करते हैं हम वायू पर दूसन की अब देखेश वा predictive हमस्भी को पता है कि वायू प्रदूसन ज्यादा तर जो हमारी चिम्नी है और जो उध्योग कार खाने हैं उ अधिया थे दोस्तों जो हमारा वायू प्रदूशन है वो मुख्य रूप से दो तरह का हो सकता है एक तो होता कड़ी है यानि कि हवा के अंदर कड़ एकठे हो जाते हैं यानि कि जैसे हम क्या कहते हैं समौग कहते हैं और हमें कुछ दिखाई नहीं देता तो उस तरह का होता ह होता है हमारा गैसीय प्रदूशन होता है यानि कि हमारी हवा के अंदर जहली गैस भर जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं गैसीय प्रदूशन कहते हैं और इसमें जैसे यहां पे कुछ एक्जमपल भी दिये हैं यहां से आप अच्छे तरीके से समझ सकते कि कड़ीय प्रदू और इससे दोस्तों जैसे कि हमारे फेफडों के काफी रोग होते अस्तमा हो गया कैंसर हो गया और भी काफी तरह के रोग इनसे हो सकते हैं और इससे एक और चीज क्या होते हैं दोस्तों सुरिय का प्रकास कम हो जाता है दरसत्ता हमें कमी आ जाते यानि कि हमें दिखाई देना बहुत कम हो जाता है तो ये सारी चीज़े इसमें होती है और इसके बाद में और वी आप यहाँ पर चीज़े पढ़ सकते हैं बिलकुल असानी से हमने इसमें दिया हुआ है और आगे हम बात करें दोस्तों कन रूपी परदूसक के बारे में कुछ और important बाते हैं वो हम पढ़ लेते हैं हमारे exam के point of view से अब देखे एक बात इसमें से question आया था दोस्तों पार्टिकुलेट पालिटेंट जो होते हैं उनका size क्या होता है size के बारे में एक question आया था तो इनका जो अकार होता है दोस्तों वो क्या था 0.001 से 500 UM तक होता है इनका size तो ये size हमें पता होना बह कहते रहते हैं जो कण 10 UM से बड़े होते हैं वो नीचे बैठ जाते ये चीज़ भी हमें पता होना चाहिए दोस्तों ये हमारे कथन अभी कथन में आ सकती है ये चीज़े और उसके बाद में जैसे कि दोस्तों जो 0.02 UM से छोटे होते हैं उन से वायू विले अपना कहते हैं ये हमें पता होना चाहिए दोस्तों कई बार SPM की फुल फॉर्म भी वो पूछ सकते हैं और ये जो है दोस्तों इनका जो मुख्य स्त्रोथ है वो क्या है गाड़ी है पावर प्लांट है और निर्मान गतिवीदी है तेल रिफाइनरी है तो इन में से भी कॉशन आ स उसे हम क्या कहते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं फलाइस कहते हैं तो ये हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है आप इसमें से पढ़ सकते हैं और उसके बाद में जैसे कि दोस्तों हमारे पास है सीसा या लेड अन्य धातूों के कंड उससे क्या परभाव पढ़ता है व अब देखे उससे क्या परभाव पड़ता है जब वो सीसा गाडियों की निकास नलीयों से निकल कर हावा में मिल जाता है तो वो हमारे सवास के अंदर बहुत ज्यादा प्रावलम देता है यानि कि हमें सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है उससे हमारे गुर्दे और जिगर, फैल होने की, काफी संभावना बनती है, और आपने देखा वगा दोस्तों, कि तेल के अंदर सीशा बहुत मातरा में पाया जाता है, और इससे बहुत परदुसन होता है, यह चीज हमें ध्यान रखना जुरूरी है दोस्तों, और जो इसके अंदर एक और जो पदाहरत होता है उसे हम क्या कहते हैं ट्रेटा इथाइल लेड टी-ई-ल कहते हैं ये चीज़ हमें पता होना चाहिए और इसे और क्या चीज़ होते हैं जैसे कि लाल रक्त कड़ों के बनने में बाधा पहुंचती है यदि सीसा पानी और भोजन के साथ मिल जाता तो यह एक तरह से विस्व वन जाता है यह वच्चों पर द्रग कालिन प्रभाव डालता है जैसे बुद्धे को कमज़ोर करता है तो यह इसके कुछ इफेक्ट पड़ते हैं दोस्तों और उसके बाद हम बात करें दोस्तों गैसिय प्रदूसक यानि की गैसिय पॉलिटेंट अब इससे क्या होता है यह भी हम देखते हैं पावर प्लांटों उध्योगों विभन परकार की गाड़ियों नीजी और वैवासाइक दोनों ही इंधन के रूप में पेट्रोल या डीजल का उप्योग करते हैं यह बात बिल्कुल सही है दोस्तों और इंसे क्या है दोस्तों इन से कारफन डायॉकसाइड नाय ट्रेजाजन और और सुलफर डायॉकसाइड के कण भारी मात्रा में निकलते हैं जो पर दोसान का बहुत बड़ा स्थ्रोथ है और एक चीज़ोर मैं दोस्तों यहाँ पे बता दू कि यहां पे हम केवल और केवल बेसिक वीडियो कर रहे हैं दोस्तों ताकि हमें पता चल जाए कि environmental pollution होता क्या है और आगे की जो वीडियो होगी उसके इंदर हम बहुत detail से पढ़ेंगे दोस्तों यानि कि cfc है उसे क्या क्या effect पढ़ते हैं cfc कहां कहां से निकलती है एनोटो है उससे क्या effect पढ़ते हैं सल्फर डाय उक्साइड क्या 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 बिमारिया होते हैं उन सुभी के बारे में हम detail से वीडियो करेंगे क्योंकि उन में से आज तक बहुत से question आए है तो यह वीडियो केवल और केवल हमारी basic जानकारी के लिए है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि सर ने तो वो टोपिक करवाए नहीं या फिर वो अब बात करते हैं दोस्तों ओजोन पर्थ में छेद समताप मंडल में एक ओजोन पर्थ होती है तो सबसे पहरा जो question है हमारा यहीं पर बन रहा है दोस्तों कि जो ओजोन पर्थ होती है वो कहां पर होती है समताप मंडल में होती है जो सुरिये से निकलने वाले तिरव पैरा बैंगनि करनो यानि कि अल्टरा वॉयलेट करणे जो होती है वेडियेशन जो होते है उन से हमारी रक्षा करती है और इसका जो मुद्द है दोस्तों बहुत बड़ा मुद्द है क्योंकि इसका जो छेद दोस्तों वो बहुत बड़ा होता हुआ जा रहा है और इसका जो मुख्य कारण है दोस्तों वो क्या है कलोरो फलोरो कारवन है जिसक अगल और वी काफी तरय कि बाते हैं और जोन परत के वारे में हम आगे की वीडियो में जानेगे और इसमें कुछ नॉर्मल चीज़े दी हुई है वो आप पढ़ सकते हैं जैसे की CFC ओजोन पर्त में फैले ओजोन कणों को ओक्सीजन O2 में बदल देता है और दोस्तो ओजोन पर्त का जो छिद्र है वो बड़ा होने से क्या होता है आँखों में मोत्याविंद हो सकता है और जन्गलों में कम उतपादन हो सकता है और दोस्तो ओजोन पर्त के छिद्र को कम करने के लिए मॉंट्रेल परोटो कॉल की स्थापना की गई थी 1990 के अंदर और इसके अंदर दोस्तों ओजोन परत को हानी पहुंचाने वाले सी एफ सी को पून रूप से हटाने का निश्चे किया गया था और इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब की गई थी इसमें कितने देशों ने भाग लिया था और उसके बाद क्या हुआ और किस किस पे नियंतरन रखने की कोशिश की गई थी यह सारी चीज़े हम आगे पढ़ेंगे और उसके बाद में दोस्तों हमारे पास भूम अडलिये उसमन यानि की हरित गरह परभाव अब देखिए यह क्या होता है दोस्तों यह हमें थोड़ा समझने की जरूत है अब देखिए जो हमारी किरने सुरिये से आती है ठीक है सुरिये से हमारी प्रिथवी पर आती है और प्रिथवी से जब यही किरने वापिस दोबारा से एन्वारिमेंट के अंदर जाती है तो एक मुख्य कारने दोस्तो वह ग्रीन आउस जैसे हमने देखोंगे कि खेतों के अंदर एक तंबूसा लगा दिया जाता है और और उसके उपर क्या होता दोस्तों एक पन्नि धख दी जाती है तो उससे क्या होता कि जो वास्प बनती है तो यह वास्प उपर नहीं जाने देती इससे क्या है कि हमारी प्रिथवी उसका temperature बढ़ता जाता है तो इसे हम क्या कहते है ग्रिन हाउस effect कहते है और इसमें काफी तरह की चीज़े दियुए है दोस्तों आप यहां से पढ़ लेना बिल्कुल असान है और उसके बाद में जैसे हम एक बात करें दोस्तों यदि इस ग्रिन हाउस effect को नहीं रोका गया तो दोस्तों पांच परशेंट तक तापमान बढ़ने की असंका लगाई जा रही है अब प्रिथवी का तापमान बढ़ने से क्या होता दोस्तों हमारे जितने भी ग्लेशियर है वो पिंगलने शुरू हो जाते जिससे हमारे समुंदर का लेवला वो बहुत बढ़ जाता है और तुफान विगराने की बहुत ज्यादा संभावना होती है अब उसके बाद दोस्तों जैसे हम बात करें धावनी परदोसन की अब देखिए धावनी परदोसन में क्या होता है कि जो भी सोर हो रहा है हमारा चाहे वो पत्थर के काटने से हो रहा हो या फिर लाउड स्पीकर से हो रहा हो धवनी की उच्टा का सतर डेसिवल में नापा जाता है ये कोशन बिलकुल डायरेक्ट एक बार पूछा हुआ था दोस्तो कि जो धवनी की उच्टा का सतर है वो किसमे मापा जाता है तो वो किसमे मापा जाता है डेसिवल के अंदर मापा जाता है और विश्व समास्ते संगठर ने धहनी का सतर कितना निर्धारित किया दिन के अंदर 45 डैसिवल निर्धारित किया और रातरी के समय में 35 डैसिवल निश्चित किया हुआ है और 85 decibel से उच स्थर पर होने वाली धहनी खानीकारक होती है ये तीन चीजे हमें पता होना जरूरी रहे हैं दोस्तों और एक हमें ये भी पता होना चाहिए कि किस में मापा जाता है decibel के अंदर मापा जाता है तो यहां से चार चीजे हमारे निकल के आ रही है और इसके बाद में दोस्तों एक यहां पर टेवल वीडियो है यहां पर वी आप देख सकते कि जो हम बात चीट करते हैं तो उनका स्थर कितना होता है 20 से 30 decibel होता है और हवाई जहाज उडाते हैं उसका कितना होता है 90 से 120 decibel होता है तो इसमें से एक कोशन आ सकता है साइद कि जो हम बात चीट करते हैं तो वो कितने decibel की होती है तो यह चीज हमें पता होना जरूरी है और उसके बाद में जैसे हम बात करते हैं जल पर दूसन की बात करते हैं जल पर दूसन हम सभी को पता है कि जल के अंदर हम जो भी कुडा करकट या गंदी चीज डाल देते हैं तो इससे हमारा जल परदूसन हो जाता है और इसके अंदर जाधातर क्या होता है दोस्तों ओध्योगिक क्रेशी और घ्रेलू कारणों से हमारा जल परदूसन होता है लेकिन अगर दोस्तों इसमें ये पूछा जाए डायरेक्ट कि जल परदूशन है सबसे जादा किस चीज से होता है तो आप क्या कहोगे इन में से आप साइद कहेंगे और ध्योगे कि लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल गलत है जो हमारा क्रिसी है क्रिसी से जल परदूशन बहुत ज्यादा होता है और ये थोड़ा सुनने में अटपटा लगे लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दू कि इसमें से करीब दो बार कोश्चन आ चुके हैं और अभी हमारा जून 2019 का एक्जाम था उसके अंदर ये डायरेट कोश्चन आया था कि जल परदूशन है वो सबसे ज्यादा किस वज़ए से होता है तो उसका अंसर था दोस्तों क्रिसी था क्रिसी से हमारा जल परदूशन होता है अब देखी क्रिसी को क्यों माना जाता है जल परदूशन का मुख्य स्रोत क्योंकि क्रिसी के अंदर हम बहुत ज्यादा पानी वेश्ट करते हैं अब फसले उगाते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा पानी यूज़ करना पड़ता है तो वो ऐजे जल परदूसन के अंदर काउंट किया जाता है और आगे हम बात करें दोस्तों जैसे कि जल परदूसन के प्राकरतिक कारणों में मृदा अपरदन चटानों से खनीजों का रिशाओ तो ये कुछ चीजे दी हुए दोस्तों आप यहां से पढ़ लेना बिलकुल असान है और उसके बाद में अगर हम बात करें जैसे कि इसके विपरे तो ये सारी चीजे आप पढ़ लेना दोस्तों बिलकुल असान है कोई खास बात नहीं है और उसके बाद है जैसे हमारे पास थरमल पर दूसर नहीं यानि की तापिय पर दूसर अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों की जैसे मान के चलो थरमल पावर प्लांट है या कोई बहुत वड़ी फैक्टरी है उसके अंदर किसी चीज को गरम कर रहे है पहले बहुत जाता गरम कर दिया अब उसे ठंडा करने के लिए उस पे हम पानी डाल रहे हैं तो वो जो हमने पानी डाला तो वो तो गरम हो गया ना दोस्तों दूसरी चीज तो ठंडी होगी लेकिन जो हमने पानी डाला वो हो गया गरम और वो गरम पानी जबनालियों के अंदर बहता हुआ ब पर बहुत ज्यादा effect पढ़ता है तो वो विचैरे मर जाते हैं तो इस तरह से हमारा ताप यह production होता है यहां पर आप पढ़ सकते हैं सारी चीज़े ध्यान से और यहां पर आप चाहिए तो दोस्तों पूरी की पूरी चीज़े पढ़ सकते हैं बिलकुल असानी से दी हुए है वैसे कुछ खास नहीं है जो मैंने बताए वही सारी चीज़े इसके अंदर है और उसके बाद में अगर हम बात करें दोस्तों मिर्दा परदूशन यानि की soil pollution अब देखे soil pollution किस तरह से होता वो हम देखते हैं मिर्दा की गुणवता और इसकी उर्वक सकती को परतिकुल भावित करने वाले किसी भी पदार्थ का भूमी में मिलना मिर्दा परदूशन कहला था है यानि कि जो हमारी मिटी है मिटी यह कहते है कि यह मिटी उपजाओ है यह उपजाओ नहीं है तो वह क्या कारण होता है दोस्तों कई जो मिटी है उनके इंदर उर्वक सकती बहुत ज्यादा होते हैं लेकिन कईयों के अंदर धीरे धीरे खतम होती जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं मिर्दा परदूशन कहते हैं और यह दोस्तों ज्यादतर क्या होता है कि एक तो हम प्लास्टिक डाल देते हैं कपड़ा डाल देते हैं गलास कांच काफी तरह की चीज़े है और शिवरेज का जो वेश्ट है वो हम मिट्टी के उपर ऐसे ही डाल देते तो इससे हमारा मिर्दा प्रदूशन होता है और इसके अलावा दोस्तो जैसे कि राख लोहा लोही की कचरा चिक सय और द्योगी कुड़ा बहुत सी ऐसी चीज है दोस्तो जिनशे हमारा मिट्टी पर दूशन होता है और इससे क्या effect पड़ता है दोस्तों इससे सीधा सा effect यह पड़ता है कि एक तो सबसे बड़ी चीज यह है कि हम फसल नहीं होगा पाते हैं दूसरा क्या है कि कटाओ होने लगता कटाओ होने से क्या है कि हम अपने घर वगएर वो अच्छे तरीके से नहीं बना सकते और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास वी किरन यानि कि रेडियेशन का जो प्रदूशन होता है वो हम देख लेते हैं अब देखिए जैसे हमने एक सुना था कि भुपाल गैस कांड हुआ था तो वो एक विकरन प्रदूशन था दोस्तों उसके कांड बहुत से लोग अपंग हो गए थे आज भी अपंग है और बहुत से लोगों की जिंदगी पे बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा था और इसक 266 में रूस में होने वाली चैरी नौविल आपदा थी जिसका उसका लेकिन उसका परभाव आज तक कायम है तो दोस्तों हमारे इतिहास में ऐसी बहुत से घटना हुई है जिनका नावी के प्रदूशन की विज़े से बहुत ज्यादा एफेक्ट पड़ा है तो दोस्तों य प्रदूशन के बारे में बेसिक वीडियो और आगे की जो वीडियो होगे उनके अंदर हम बहुत डिटेल से जानेंगे कि वायू पर दूसरां किस तरह से होता है उसको किस तरह से कम करने के लिए क्या क्या सरकार ने योजना चलाई है और इससे क्या क्या बीमारिया फैलते वो सारे चीजे हम आगे की वीडियो जमें करेंगे तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडि किजिए कमेंट किजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जुरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों एंटी युजिसनेट यानि निमिजनेट एप ओर 10 उनिट स्टेडी नोट्स प्लस वीडियोज प्लस लाइब मॉक टेस्ट 2012 से लेकिए दिसंबर 2019 तक सभी सिफ्ट के कोशन पेपर हिंदी इंगलिस के अंदर 4 पेपर 1st और 2nd विद अंसर की डाउनलोड इट उन गूगल प देखना दोस्तों अंत तक क्यूंकि इस वीडियो में माप को दोस्तों प्यूपिल एंड एंवायर्मेंट में से वो कोशन दिखाने वाला हूं जो 2012 से लेकि दिसंबर 2019 तक आए हैं एंवायर्मेंटल पोलिशन में से और इसमें माप को ये दिखाने वाला हूं कि किस तरह से कोशन आते हैं और किस तरह से हमें उनको करना है दोस्तों ये वीडियो आप देखने के बाद आप बिल्कुल असानी से एन्वायर्मेंटल पॉल्यूशन के कोशन कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं जून 2012 के कोशन पेपर पर इसमें देखे दोस्तों ये कोशन नमबर 31 दिया है नित्रों में जलन किस परदूसक वस्तों के कारण होती है तो इसका जो आंसर है इन्होंने पैन दिया है पैन जो होता है दोस्तों जो हमारे होता है धूव fender से निकलता है और आगे हम बात करें दोस्तों आगे हमारे पास क्लोरो फ्लॉरो कारवन का स्त्रो थो कौं सा है सीहती सीका स्त्रोथ कोण से कहां से ज्यादातर निकलती है तो इन्होंने यह प्यांसर दिया दोस्तो रेफरीजरेटर एंड एर कंडिशन से बहुत ज्यादा निकलती है और CFC जो है दोस्तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है क्योंकि इसमें से 3-4 बार कोशन आए है और आगे मैं दिखाऊंगा आप देखना कि इसमें से किस तरह से कोशन आए है और आगे जैसे हम बात करें ये दिसमबर 2012 का कोशन पेपर है निमन लिखित में से कौन सा मिथेन का स्त्रोथ है तो यहाँ पे इसका उप्सन नमबर A यानि की आइस थल वैट लेंड से जो दिया है ये मिथेन का मुख्य स्त्रोथ है और यहाँ पे एक चीज देखना दोस्तों इन्होंने इनके स्त्रोथ पूछे हैं जितनी भी गैसी जविगरा है आनिकारक चीज है उन सभी के इन्होंने ज्यादा तर स्त्रोथ पूछे हुए है और उन से क्या क्या बिमारिया होती ये दो चीज मुख्य रूप से पूछी हुई है तो अब हम आगे देखेंगे आप देखना दोस्तों और आगे जैसे इन्होंने ये पूछा हुआ था कि जपान में मिनी माता आपदा किसके प्रदूसर के कारणा हुई थी तो इस कारण से दोस्तों पारा तो ये पारा के कारणा हुई थी ये यानिक एक बिमारी का ही टाइप हम कह सकते हैं और उसके बाद दोस्तों ये हमारे पास जून 2013 का कोशिन पेपर है इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ कि भारत के सहरों में धूम में मुख्यते सामिल होते हैं धूम यानि कि जो कोहरा जो होता है उसमें क्या-क्या सामिल होता है तो इसके अंदर ये है दोस्तों नाइट्रोजन के ओक्साइड और अंजले हाइड्रोकारवन मुख्य रूप से सामिल होते हैं और उसके बाद में हम बात करें दोस्तों ये दिसंबर 2013 का कोशिन है इसमें सहरी छेत्रों में परदूसन कारी गैस कारबन मॉनोक्साइड स्यो का प्रमुक स्त्रोत क्या है तो इसमें जो आंसर है दोस्तों इसका है प्रिवन अक्षेत्र दिया हुआ है तो आप यह देख सकते हैं दोस्तों इनके जो origin चेतर है यानि कि कहां से उत्पन होते ही यह पूछे जा रहे हैं और दूसरा इनसे क्या-क्या effect पढ़ रहे हैं यह चीजी यहां पर पूछी जा रही है और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे है निमल लिखत में से कौन सी गत है था कि जल्ब पर दूसरा वो किस तरीके से सबसे ज्यादा क्रीशी से होता है और इसमें से बाद में भी कोश्चिन आये दोस्तों मैं अभी आपको दिखाऊंगा यह वीडियो आप पूरा देखना दोस्तों क्यूंकि इसमें बहुत से कोश्चिन मापको दिखाने वाला जो डिट्टो कोपी रिपेट हुए है और आगे हम बात करते दोस्तों यह जून 2014 का कोश्चिन पेपर है और इसके अंदर देखे ताजा जलास्यों में जैविक परदूसरन का मुख्य स्तरोत क्या है अब देखे दोस्तों यहाँ पे थोड़ा ध्यान देने की आव सकता है क्या पूछ रहा है ताजा जलास्यों में जैविक परदूसरन का मुख्य स्तरोत क्या है ताजा यानि की ताजा कोई वी नदी तलाव वगरा है तो उसमें जो जल परदूसरन होता है वो किस वज़य से होता है तो इसका आंसर है दोस्तों अप्सन नमबर सी यानि की मल जल का प्रवा सीवेज सीवेज जो होता है दोस्तों वो सबसे ज्यादा परदूशन करता है ताजा जलाश्यों में जो सुद्ध पानी होता उसमें ज्यादा परदूशन ये करता है और इसमें से तीन बार कोश्चन आए दोस्तों अभी मापको दिखाऊंगा पूरी वीडियो देख है दो तिहाई जो हम जल का यूज करते वो किस के अंदर करते यह यहां पर इन्हों ने पूछा हुआ है तो इस कांसर देखिए option number a यानि कि क्रीशी यहां पर दोबारा अब देखिए इसने कहा है कि क्लोरो फ्लोरो कारवन या कि यानि कि सी एप्सी जो है वह इनने से किस से सबसे ज्यादा प्रडूस होता है वह इन्होंने पूछा हुआ है तो option number c यानि कि फॉर मुद्होग और पहले क्या था दोस्तों वहां लेकिन यहां पर रेफरीजरेटर और एर कंडिशन से ज्यादा उत्पन होता है लेकिन यहां पर रेफरीजरेटर और एर कंडिशन का उप्सन नहीं दिया है तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों फॉर्मू द्योग होगा और जो सीएपसी है दोस्तों काफी जगह से उत्पन होता है और इसके बारे में हम दोस्तों डेटेल से आगे की वीडियो में जानेंगे ठीक है तो आप यहां पर यह देख लीजिए कि क्लोरो फ्लोरो मुख्य थे कहां से होता है एक तो फॉमू द्युक से और एक हमारा जो रैफरीजरेटर है और एर कंडिशन है वहां से सीफसी ज्यादा प्रडियूस होता है और आगे हम कोशन देखते हैं दोस्तों किस तरह से रीपीट होएं कोशन यह देखिए भारत में हाल ही में परहरम किये गए वायू गुणवत्ता सुचकांक में निमन लिखित में से कौन सा प्रदोसक सम्मिलित नहीं किया गया अब यह देख जो एक बहुत बड़ी लिष्ट दी हुए उसके अंदर कौन सी नहीं है वो हम देख लेते हैं कि क्लोरो फलोरो कारवन है यह क्या है कि इस लिष्ट के अंदर सामिल नहीं है और यह जो है दोस्तों वायू गुणवत्ता सुचकांक है यह हम अगली वीडियो में करेंगे उस हैं और किस तरह से रिपीट होते हैं और आगे दोस्तों हमारे पास दिसंबर 2015 का कोश्चन पेपर इसके अंदर देखे ग्रामिन घरो नाइट्रोजन ओक्साइड परदूसन का स्तरोथ हो सकता है अब जो हमारे ग्रामिन घरो होते उसके अंदर नाइट्रोजन ओक्साइड क सबसे पर्मुख कारण क्या है पर्मुख स्तरोत क्या है वो हमें बताना है नाइट्रोजन ओक्साइड का अब देखिए इन्होंने ओप्सन दिया है A, B, C इसकांसर दिया है यानि कि A, सुविधा रहित गैस चुले यानि कि अच्छे तरीके से जो गैस चुले निमल लिखित में इसे किस परदूसक के करण मानो को कैंसर हो सकता है तो इसमें दिया दोस्तों option number two यानि कि पारा पारे से मानो कैंसर होता है और अगर दोस्तों आपने ध्यान दिया हो इस वीडियो में तो पारा से अभी तक तीन बार question हमने कर लिए तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से कोशन रिपीट हो रहे हैं और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास है यह जुलाई 2016 का कोशन पेपर इसमें देखते हैं सहरेक छित्रों में ऐसे वायू प्रदूसक को चिनित कीजिए जिससे मनुस्य की आँख और सवसन नली में जलन होती है तो इसका जो आनसर है दोस्तों सतही ओजोन यानि की सरफेस ओजोन यहां पे दिया हुआ है और यह कोशन दोस्तों हमने 2012 में भी किया था लेकिन वहां पे इसका जो आनसर था वो कुछ और था ठीक है रुकिम आपको दिखा देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए यह देखिए यहां पे इन्होंने पूछा हुए कि नित्रों में जलन किसके कारण होते तो इसमें जो आनसर है पैन दिया हुआ था और लेकिन यहां पे जो है दोस्तों दूसरी गैसिज यहां पे हमें दी हुई है यह मैं आपको दिखा देता हूँ हाँ यह देखिए मनुच्छे की आँखों में जलन तो यहाँ पे इसका उप्सन क्या दिया है दोस्तों सतही ओजोन दिया हुआ है यहाँ पे पैन नहीं दिया हुआ तो यह चीज़े आपको ध्यान में रखना थोड़ी जरूरी है दोस्तों और आगे हम करते हैं दोस्तों आगे है हमारा कोशन नमर 48 यह देखिए भारत की बड़ी वड़ी नदियों में जल परदूसन का सबसे बड़ा स्त्रोत क्या है अब इसका अंसर देखिए दोस्तों इसका अंसर है ए यानि इसका अंसर है दोस्तों एसन सौधी तो मल जल यानि की सिवेज अब देखिए यह आगे दूसरी बार रिपीट हो गया ना सिवेज का तो यहां से आप देख सकते कि किस तरह से कोशन repeat हो रहे हैं वो question क्या था दोस्तों उसके अंदर ये था कि जो हमारे ताजा जलास से हैं उसके अंदर जल पर दूशन किस तरह से होता तो उसका answer भी क्या था ऐसन सोधी तो मल जल था यानि कि सिवेज था तो देख सकते कि किस तरह से repeat हो रहे हैं और यही question आगे भी repeat हो है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और आगे बात करते हैं दोस्तों ये हमारा अगस्त 2016 question paper है बांगला देश और भारत के कुछ भागों में भूजल में arsenic production का मुख्य कारण क्या है तो इसका जो आनसर इनों ने ये दिया है प्राकरतिक stroke दिया हुआ है अब बात करते हैं दोस्तों जो प्राकरतिक stroke है वो किस तरह से arsenic production का मुख्य कारण है अब इसके बारे में हम आगे detail में पढ़ेंगे लेकिन मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा बता देता हूँ जो arsenic है दोस्तों जो हम नलकूप वगरा लगाते हैं तो उन से arsenic निकलता है काफी वार तो इसके बारे में detail में हम आगे की वीडियो में पढ़ेंगे और आगे हम बात करते हैं दोस्तों यह है हमारा जनवरी 2017 का question paper इसमें का है कि सहरी छेत्रों में नाइट्रोजन ओक्साइड के परदूशन का मुख्य स्त्रोथ क्या है अब देखें सहरी छेत्रों में हम पहले वी एक question कर चुके हैं यह दोबारा फिर repeat हुआ है तो इसके अंदर जो answer है दोस्तों इसका answer है सड़क परिवेन सड़क परिवेन जो है वो सहरी छेत्रों में नाइट्रोजन ओक्साइड का सबसे बड़ा स्त्रोथ है तो दोस्तों आप यहां से ध्यान दो कि किस तरह से question repeat हो रही है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों निमिल लिखित में इसे जल जनित रोग नहीं है यानि कि जल के दवारा जो रोग नहीं होता वो हमें बताना है तो दोस्तों डेंगु जो है वो जल के दवारा नहीं होता डेंगु क्या होता है म deliver के काटने से होता है तो दूस्तों यहाँ पर एक चीज़ आप नॉट करो कि दो तरह के question हमसे पूछे जा रहे है एक सबसे पहला question तो यह पूछा जा रहा है कि क्या बिमारी होती है यानि कि इस गैस से इस पानी से क्या बिमारी होती यह पूछते है तो ये चीज आप ध्यान दीजिए दोस्तों और आगे हम बात करते हैं दोस्तों किस देश में हाल ही में हाइड्रो फ्लोरो कारवन को चर्ण बद तरीके से समाप्त करने समंदी अंतराश्टिय करार पर हर्स्ताकसर किये गई है तो रवांडा के अंदर एक समेलन हुआ था दो निमिल लिखत में से कौन सा परदूसक सवसन तंतर से जुड़ी विमारियों का परमुख कारण है तो इसका जो आंसर है दोस्तों बिलंबित सुक्सम कण यानिकि सस्पेंडिड फाइन पार्टिकल जो हमने बात के थी ना जो छोटे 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 कण होते वो हमारे सवसन के अंदर बहुत ज्यादा हानिकारक होते हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारे पास निमिल लिखत में से कौन सी परदूसक गैस प्राकर्टिक रूप से और अध्योगिक गती विधी के परिनाम समरूप दोनों से उत्पन होती है यानि कि आर्टिफीसि हमारे लिए कितना ज्यादा इंपोर्टेंट करना तो इसके बारे में हम पूरी डिटेल से वीडियो आगे डालेंगे तो यह जितनी वी हमने गैसिज बात की है और इनॉट्यों अनुकूल है यानि कि ऐसा कौन सा इंधन है जो परियावण को नुक्सान नहीं पहुंचाता तो इसकान से रहा है दोस्तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो है वो प्रियावरण को नुक्सान नहीं पहुंचाता और उसके बाद हम बात करते दोस्तो जुलाई 2018 का कोशन के पर है ताप विद्यूत सेंत्रों में उत्पादित फलाई एस एक प्रियावरण हितेशी संसाधन है जिसका उप्यों किया जाता ये हमें बताना है दोस्तों फलाई एस का मैंने बताया था दोस्तों कि जो फलाई एस है जो उसको सकती है देखें दोस्तों कहां लावधायक होगी अब देखिए इसने ket percentage the and Greeks ऑनoodर में でैं चारों के चारों दिए बांध और जल धारण सरंचनाव में अगर हमें बांध बनाना हूँ डैम वगरा बनाना हो तो इसका यूज गिप शक्ते हैं और इन्ट उध्यों। यानि कि इन्ट बनाने के लिए विवे हम फलाई यसका उध्ययों कर सकते हैं और और आगे दोस्तों आगे हमारे पास कोशन भारत की नदियों में निमल खितमे से किसको प्रदूसन का प्रमुक्स त्रोत माना जाता है अब ये देखे दोस्तो इसका आंसर तीसरी वार फिर ये रिपीट हो गया ऐसंसोधित वहितमल यानि कि सीवेज अब आप देख सकते दोस्तो आपके सामने बिलकु है ये कोशन डिट्टो कोपी तीन बार रिपीट हो चुका है और ये देखे लास्ट बार कब आया था हमारा जुलाई 2018 के अंदर आया था तो इसकी संभावना बनती है दोस्तो इस तरह की कोशन जो है वो अब की बार भी आ सकते हैं दिसंबर के एक्जाम में भी आ सकते हैं और आगे हम बात करें दोस्तों ये दिसंबर 2018 का एक्जाम है इसके अंदर हम देखते हैं निमल लिखते में से कौन सी स्रंखला चलिए से हम इंगलिश में पढ़ने की कोशिस करते हैं हिंदी में थोड़ा ही उट पटांग दिया हुआ है विच और दा फ्लोविंग गैसिज यहां पर इनोंने दिया हुआ है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारा कुश्चन नमबर 39 भोजन की खपत के कारण मनुस्य में उचस्तरी सीसा पी बी का जोकिम हो सकता है दोस्तों यहां पर यह कह रहे हैं कि जो पी बी है सीसा है वो अगर मनुस्य के अंदर इसर हो सकता है तीसर है दोस्तों डिस ओर्डर ओफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम यह तीन तरह की चीजे हो सकती है पी बी यानिकी लैड सीसा अगर हमारे अंदर ज्यादा मातरा में चला जाए तो और अब आगे दोस्तों हमारे पास जून 2019 का कोश्चन पेपर अब इसमें इन बारा फिर इसमें रिपिट हुआ है तो हम देखते दोस्तों जो सतही ओजोन है उसके निर्माड में कौन-कौन भूमी का निभाता है यह ओप्शन नमबर थरी यानिकी ए बी डी ए है नाइट्रोजन के ओक्साइड भी है सलफर के ओक्साइड और डी है कारवन मोनो है दोस्तों सोभ मंडल में ओजोन की उच्छ सांदरता वांचनी है और अगर आप चाहे तो दोस्तों इंगलिश में भी पढ़ सकते हैं हाई कंसेंट्रेशन ओफ ओजोन इंदा ट्रेटोस फिर इस डिजारेवल अब इन्होंने ये कथन अभी कथन दिया हमें देखना यह सह ये कि हानि कारक पैरा वहेंगनी किर्नों से प्रत्वी की स्थाय पर रहने वाले जीवों की रक्षा करता है ये बात इसकी बिल्कुल सही है दोस्तों जो हमारी अजनर आशनी से हमें दे सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए वसितना ही आपने देखा कि किस तरह से question repeat हो रहे हैं और किस तरह से question पूछे जा रहे हैं एक तो बिमारी से related और एक उनके origin से related पूछे जा रहे हैं तो दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभीतत हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन जरूर दवाए ताक अट सब्सक्राइब किया नहीं कि यह थे पर हो यहींपें हिन्दी में है और यहाँ पें इंगलिस में हमने दिया हुआ है और एक चीज नोट करना दोस्तो आप यहाँ पर काफी important चीज़े जो हमें नोट करनी है यह देखिंए दो देसम्र 2019 मोर्निंग शिफ्ट का पेपर है ये ठीक है इसके अंदर ये कोशन देखे दोस्तों निमन लिखित में से उन प्रयावरें नहीं है मुद्दों की पहचान की जो स्थानिया प्रकरती के है ठीक है ये कोशन देख लिए आपने और आगे हम बात करते हैं ये 2 दिसंबर 2019 इवनिंग यहाँ पे आया हुआ है तो दोस्तों इससे ये मतलब निकलता है कि जो मौर्निंग और शिफ्ट मौर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में जो पेपर होते हैं उनमें भी डिट्टो कोपी कोशन आते हैं और दोस्तों एन्वाइरमेंट के अलावा वी और वी काफी जो अलग अपने जैसे आई सिटी हो गया कम्निकेशन और अन्य जो टॉपिक हैं उनमें भी कोशन रिपीट हुए हैं इवनिंग और मौर्निंग शिफ्ट के अंदर वो हमने अलग वीडियो बना रखें उनमें आप देख सकते हैं तो हमारे लोकल एरिया के अंदर यानिकि लोकल जल परदूशन जल परदूशन के आई कि लोकल लेवल पे होता है और बहुत ज्यादा होता है और इसे हम स्थानी मुद्धा कहे सकते हैं आगे दोस्तों भूश रण इसे भी हम लोकल लेवल पे कहे सकते क्योंकि आज कल भूमी कटाओ बहुत ज्यादा किया जा रहा है मानो दवारा किया जाता हो इसे हम लोकल लेवल पे count कर सकते हैं आगे ठोस अपसेश्ट परबंद ये भी हमारे लोकल लेवल पे count हो सकता है तो इसका जो answer है दोस्तो answer हम देख लेते हैं इसका answer है एक एक यानि की यहाँ पे दो तीन पांच और छे दो में क्या है जल परदूशन आगया तीन में क्या है भूश रन आगया और पांच में क्या आगया दोस जल जमावा आगया और छे में क्या आगया हमारे पास ठोस अपसिष्ट परवंद यहां पर आगया और अगर आप इस कोश्चन को इंगलिस में देखना चाहे तो यहां पे आप इंगलिस में भी इस question को देख सकते हैं बिलकुल असानी से इसको समझ सकते हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे ये मानलों की और question किस तरह से आए हैं ये देखें तीन दिसंबर 2019 इवनिंग शिफ्ट का पेपर है इसके अंदर इन्हों ने पुछा हूँ कि ध B, C, D, E यानि कि B, C, D, E, A और F को छोड़के और सारी चीज़े इसके अंदर हैं इसके अंदर देखें अनिंद्रा होती हैं वाकर रुद्धृता होती हैं रक्त चाप में वृद्धी होती हैं सरवन सीवा में बदलाव होता है और इससे क्या नहीं होता सवसन संदी समस्या है धवनी परदूसन से नहीं होती रोग परती रोधक की जो तंत्र है वो कमजोर नहीं होता इससे ठीक है यह दो चीज़े चोड़के और सभी चीज़े धवनी परदूसन से होती है और आगे हम देखते दोस्तों आगे किस तरह से आए हैं कोशन यह देखें चार दिसमर 2019 44 सरवाधिक महतव पुर्ण परदूसक जो नदियों और जर्णों में जल की गुणवता को निमनिक करता है यानि कि जल की जो क्वालिटी है उसको कम कौन कौन करते हैं वो हमें बताना है इसके अंदर तो इसका जो आंसर है दोस्तों आंसर नंबर वन दिया है ABC ABC में हम बात क कि जो हमारे जल होता है नदियों के अंदर उसमें जो पौसक तताव वगरा होते हैं उनके इंदर छो किसके जवा दवारा कम की जाती है वह जवानों के का क्या करते हैं पानी के अंदर औक्सीजन जो होते है वो लेते हैं जैसे मचली वगरा हो ग committed हो गये जो धातू है वो निमन करती यानि कि उनको क्वालेटी को कम करते हैं उसके अंदर और जैसे कुछ गुले हुए ठोच ये नहीं करताएं इस शेवाल नहीं करती तो इसका जो आंसर है एडिया A B C यहाँ पर दिया आप असानी से देख सकते हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे 5 दिसंबर 2019 मौर्निंग शिफ्ट का पेपर है जंगलों की आग किस से प्रभावित होती है यह हमें बताना है तो इसका आंसर है दोस्तों आंसर नंबर 4 ABC इन्होंने यानि कि तीनों ही आंसर दिये धलान भूमी की नवी और वायू यह तीनों की तीनों फैक्टर जंगल की आग को प्रभावित करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितने असान असान कोश्चन हमारे पेपर के अंदर आ रहे हैं बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आवशकता है और दोस्तों मैं आपको बहुत बार कहे चुकाऊं कि प्लीज अगर आपको नेट या जियर्फ कौलिफाई करना तो आप ओल्ड येर कोश्चन पेपर कीजिए आज भी हमने देखा कि कितने कोश्चन आए हैं परदूसन से रिलेटिड और कितने असान कोश्चन आए हैं तो दोस्तों आप सभी टॉपिक के ओल्ड येर कोश्चन पेपर कीजिए और किसी भी दोस्त को ये old year question paper लेने है तो आप हमसे ले सकते हैं हमने topic wise notes बना रखे जिस तरीके से research के आज तक जो भी question आया है 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper question हमने अलग-अलग की हुए जैसे research के अलग है, teaching के अलग है, communication के अलग है सभी tiny unit के आपको अलग-अलग मिल जाएंगे और आगे हम देखते हैं दोस्तों, आगे इसके अंदर ये है 6 December 2019 morning shift का paper है यह देखे, यहाँ पे इन्होंने का है कि सुद जल प्रनालियों में oxygen की मांग करने वाले अपसिष्ट के मुखिस तरोथ कौन-कौन शे है वो हमें बताना है, यानि कि सुद जल प्रनालियों में oxygen की मांग करने वाले अपसिष्ट के मुखिस तरोथ कौन-कौन शे है वो हमें बताने तो इसका answer है 3 ABD यहाँ पे दिया हुआ, तो ABD में क्रिसी अपसिष्ट होगे उसके बाद में B है, ख़द पर संग्सक्रन होगे और उसके बाद में हैं दोस्तो हमारा E, सोरी, D है D है, मल जल वही स्राओ, तो यह चीज़े है दोस्तो इसके अंदर और हमने पहले वी वीडियो बनाई थी, उसके अंदर हमने आपको बहुत अच्छे तरीके से यह टॉपिक करवाया, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखे तो वह वीडियो आप देख सकते हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों, यह देखे, 6 दिसंबर 2019, इवनिंग सिफ्ट का पेपर है, और इसमें परदूसन के कारण होने वाले रोगों के बारे में पूछा हुआ है, परदूसित जल के कारण, तो इसमें ए आंसर दिया हुआ है, हैजा, अतिसार, अंतर जवर, यानि कि टाइफाइड जी से कहते हैं, और पीलिया यह रोग होते हैं, तो आप देख सकते हैं, दोस्तों कित वीडियो अच्छे लगी होगे, आप सभी दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, और इसे ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल भी सबस्क्राइब कर लीजे ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके धैंक्यो दौस्तों दोस्तों आज के लिए वस इतनी ही अगर आपको हमारी वीडियो अऽ्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन जुरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्य दोस्तों अन्टी ए यूजिस नेट यानि निमिज नेट डाउनलोड इट आउन गूगल प्ली स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़ी असानी से नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमि है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमिज नेट पर दोस्तों हमने पहले की वीडियो में देखा कि परदूसन से हमारे कितने कॉशन आज तक आए हैं और हर वारर कॉशन पेपर में दो चीज़ें पूछी गई थी कि जो परदूसन होता है जो हानी कार गयसिज होते हैं कहां से निकलती है उनका स्त्रोथ क्या है और दूसरा उन गैसिस से क्या क्या हानिया होती है क्या एफेक्ट पड़ता है ये दो चीजे मुख्य रूप से हर वार कोशन पेपर के अंदर आई है तो दोस्तों इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि वायू प्रदूशन से इसी कौन कौन सी गैसे है जो हमारे लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है और वो कहां से निकलते हैं उनके दवारा क्या क्या हानिया होती है इनके बारे में ये वीडियो है दोस्तों तो ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा important होने वाले हैं दोस्तों स्योर नेट और जारफ लेने के लिए आप हमारा paid course भी जोईन कर सकते हैं इसके अदर दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के study notes देंगे वीडियोस देंगे 2012 से लेके December 2019 तक सभी शिट के question paper देंगे जैसे कि research के जो question आउच के अलग है teaching के अलग है communication के अलग है इसके साथ साथ दोस्तों आपको इस course के अंदर live mock test मिलेंगे अगर आपका किसी भी तरह कोई स्वाल जवाब होता तो आप हमें वर्सप के ज़िए भी पूछ सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको old year question paper second भी देंगे 2019 तक तो किसी भी दोस्तो हमारे course जोइन करना तो आप हम इस वर्सप नमर के message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं एक एक गैस के उपर सबसे पहले हैं हमारे पास carbon monoxide यह काफी important गैस है दोस्तों यह क्या है कि एक गंध हिन रंग हिन गैस है जो कि petrol diesel तथा carbon युक्त इंधन के पूरी है में जलने से उत्पन होती है दोस्तों सबसे पहली बात हमें यह पता होना चाहिए कि carbon monoxide कहा से उत्पन होती है वह पैट्रोल डीजल और करवन युकत इंधन जो होते वो अच्छे तरीके से नहीं जल पाते अधर जले होते तो वहां से यह उत्पन होती है यह हमें पता होना चाहिए क्योंकि इसमें से पहले कॉशन आ चुका है और इससे क्या होता है दोस्तों यह है हमारे परकिरिया तंतर को प्रभावित करती है और जिससे हमें नेंद लेने के अंदर प्रोब्लम होती है ये कोशिन भी आज़का है दोस्तों और उसके बाद है दोस्तों वाहन अधिक मात्रा में करवन मोनोक्साइड सीहो करवन डाइ ओक्साइड सीयो टू नाइट्रोजन ओक्साइड तथा धुवा उत्पन करते हैं ये चीज हमें पता होना चाहिए दोस्तों कि जो हमारे वाहन है वो क्या-क्या चीजे छोड़ते हैं ये भी हमें पता होना जरूरी है पैट्रोल तथा डीजल जैसे इंदरों के एपुर्ण दहन से करवन मोनोक्साइड उत्पन होती है और ये कोशन पहले आज के दोस्तों कि जो वाहन होते हैं वाहन से जो गैस निकलती है वो कौन सी होते तो ये उन्होंने पूछा हुआ था ये है रुधिर में ऑक्सिजन वाहक अक्षमता को घटा देती है ये हमें पता होना चाहिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों कारवन डाइ ओक्साइड सी ओटू की ये है परमुख ग्रीन हाउस गैस है दोस्तों सी ओटू के वाले में हमने काफी अच्छे तरीकी से पढ़ा है और सी ओटू उत्सरजन की हमने एक वीडियो बनाई थी तो सी ओटू उत्सरजन में से भी काफी कोशन आज तक आये हैं तो जो सी ओटू उत्सरजन हो कहां कहां से होता है जाजाता है हमारा कोईले से होता है और जो कोईला है दोस्तों वो सबसे ज्यादा चीन के अंदर जलाए जाता है उसके बाद में स्थानाता है भारत का तो CO2 के बारे में हमें बहुत अच्छे तरीके से एक वीडियो की हुई है वहाँ से आप इसके बारे में अच्छे से जानकारी ले सकते हैं और ये दोस्तो अन्य प्राकरतिक गैसों के जलाने से भी उत्पन होते हैं उसके बाद दोस्तो हमारे पास लेड यानि की PB यह है पैटरोल डीजल लेड बैटरी बाल रंगने के उत्पादो आदी में पाया जाता है पर मुखरी रूप से बच्चों को परभावित करता है अब दीखें दोस्तो जो लेड है लेड से अभी तक करीब दो वार अपने कोशना आ चुके दो से तीन वार तो यह हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है ये कहां से उत्पन होता है दोस्तों जो हमारे पेट्रोल डीजल की जो वहन होती है जो तेल होता है तेल के इंदर लेड की मातरा मिलाई जाती है ताकि हमारा जो वहन अच्छे तरीके से चल सके अब वहन तो हमारा अच्छे तरीके से चलता है लेकिन हमारे एंवायरमेंट को काफी नुकसान पहुंचाता है यह रसाइनिक तंतर को प्रभावित करता है कैंसर को जनम दे सकता है तथा अन्य पाथन सवंदी विमारिया पैदा कर सकता है तो यह चीज हमें पता होना चाहिए आगे बात है दोस्तों हमारे पास ओजोन की ओजोन O3 अब यह देखे दोस्तों यह ओजोन O3 यह क्या है यह हमारे लिए यह हमारे लिए लावधायक भी है और हानिकारक भी है ओजोन के दोस्तों यह वायू मंडल की उपरी स्थैपर पाई जाती है यह मैं तो पुरुन गैस हानिकारक अल्ट्रा वायलेट किरनों से प्रिथवी की रक्षा करती है अब यह दो काम करती है दोस्तों जो एक तो सबसे पहला काम तो यह करती है कि जो अल्ट्रा वायलेट किरने होती है सुरिये से जो आती है उनसे हमें बचाती है सबसे पहला काम काम करती है कि अगर ये लेर प्रिथ्वी के उपर यहां पर आज जाए तो ये हमारे लिए काफी हानिकारख साबित हो सकती है तो एक तरह से ये हमारे लाबदा है का могу और दूसरे तरफ ये हानिकारख है और इससे क्या होता है दोस्तों इससे आंखों में खुजली जिलन पैदा होती है और आंखों में पानी आने लगता है और इससे और क्या होता है दोस्तों इससे नुमोनिया के परती परती रोधत शक्ति को कम करती है यानि कि नुमोनिया जो है वो हमें ज्यादा होने के तो अमली वर्षा के बारे हम आगे अच्छे से पढ़ेंगे तो यहां पर जैसे नाइट्रोजन ऊक्साइड की बात करते तो यह है अमली वर्षा को जनम देती है यह हमें ध्यार परकना जुरूरी है यह पैट्रोल डीजल कोईले को जलाने से उत्पन होती है अब कई चीजे ऐसी है दोस्तों जो एक ही चीज जलाने से काफी तरह की गैसे उत्पन हो सकती है यह गया इस बच्चों को सर्दियों में सांस की विमारियों के परती सम्वेदन सिल बनाती है इससे क्या है सांस की विमारिया हो सकती है बच्चों के अंदर आगे दोस्तों हमारे पास सलफर डा यूक्साइड है उसका परमुख स्त्रोत क्या है तो उसका परमुख स्त्रोत क्या है दोस्तों ताप ये विध्युद उत्पादन के अंदर है यह धुंद कोहरे अमलिय वर्षा को जनम देती है अब देखे यहां आ गया अमलिय वर्षा को जनम देती है यह वी एसो टू भी औ और तरहाय तरहा के फेप्पडो की बीमारिया पैदा कर शकती है तो यह चीज रहा हुना चाहिए दोस्तों इसमें और भी चीज़े दी हुई है दोस्तों जैसे कि पेटरोलियम परिशान्सक्रण साला यानि कि पेटरोलियम जो रिफाइनरी होती है उस पेंदर क्या होता है suspended particulate matter यानि की SPM की बात करे ये क्या होता है दोस्तों जो धुए क्या होता है दोस्तों जो हमारी हवा के अंदर छोटे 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 जो कर्ण होते है वो लटके रहते इस से क्या होता है कि एक धुंद के जैसा अपना वातावन बन जाता है जिससे हमें जिससे क्या है कि हमारी वीजिवल्टी है वो बहुत कम हो जाती है और सांस लेने में हमें दिक्कत होती है और जिससे क्या होता है सवसन किरिया तंतर प्रभावित हो जाता है और आगे हम बात करें दोस्तों धूम कोहरे की धुम कोहरे के अंदर भी यह वह चीज यह दोस्तों 21 तरह से यह होता है और इसके अंदर क्या क्या प्रोब्लम हमें हो सकती है आप यहां से पढ़ लेना बिल्कुल असानी से और आगे दोस्तों हमारे पास मौस्ट इंपर्टेंट है कलोरो फलोरो कार्बन स्वेसरुक्रिया और इसमें से अंदर करिए मैंने पहले की वीडियो में आपको बताया है तो इसमें हम देखते कि जो स nuances अभी तक आज सबस्क्राइशन है एरो सोल है और फॉम जो है पैकिंग सामगरी है उन सभी से हमारी सी एपसी उत्पन होती है और इस में से तीन कोश्चन अभी तक आज के दोस्तों मैं बता रहा हूं तो यह चीज आपको ध्यान में रखना जरूरी है सी एपसी कहां कहां से उत्पन होती है बाद दोस्तों जैसे कि CFC के दवरा वायो मंडल की ओजोन परत खराब होती जा रही है और ओजोन परत सुरिय से आने वाली हानिकारक पैरा वैंगनी के नोंचे हमें बजाती है यह चीज हमें पता है तो जो CFC जो है दोस्तों वो सबसे ज्यादा हानिकारक इसके लिए हमारी जोन परत है जोन लेर उसके लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है आगे हम आत करते हैं दोस्तों हम अमल वर्षा की यह हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों इसमें से कोश्चन आने की संभावना है अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों जो हमारे सवचालित वाह है उन से क्रिया करके क्या बनाते है एक तो सल्फियूरिक अमल बनाते है और दूसरा नाइटरिक अमल बनाते है और इनहीं से क्या बनता है हमारा दोस्तों इनहीं से हमारी अमल वर्षा बनती है तो यहां पर यह कोशन आ सकता है दोस्तों कि जो अमल वर्षा है वो किस किस से यानि कि जो हमारे संग मरमर की जो चीज़े है मारवल की जो चीज़े वो बिलकुल खराब होने लग जाती है इस परिगटना को संग मरमर कैंसर भी कहते हैं और इसी के कार्ण दोस्तों हमारा जो ताज महल है वो धिरे धिरे खराब होता हुआ जा रहा है अब देखे ताज महल को सुरक्षित रखने के लिए सरवोच न्याले ने बहुत से उपाई किये है मानिये न्याले दवारा उध्योगों को CNG, LPG, GAS जैसे सवच इंदनों का उप्योग करने के आदेश दिये है इसके तरीक ताज के छित्रों में मोटर वाहन को सीशा रहित पेट्रोल काउप्यों करने के आदेश दिये है तो ये कोशन भी आ सकता है दोस्तों कि जो ताज महल है उसको अच्छे से रखने के लिए सरकार ने क्या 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 कदम उठाए है तो ये हमें कुछ बेसिक चीज़ है जो हमें पता होना जरूरी है और आगे हम बात करें दोस्तों हमारे पास है ग्रिन हाउस इफैक्ट अब देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट के अंदर क्या होता है इसके अब देखिए इसमें क्या होता है दोस्तो सुरिये की किरने वायू मंडल से गुजरने के पस्चाथ प्रिथवी की स्थाय को गरम करती है इसके अंदर क्या होता है दोस्तो जैसे की सुरिये की किरने है ये मा प्रावर्तित होकर वापस अंत्रिक्स में लोट जाता है ठीक है और प्रावर्तित वी किरणों का कुछ भाग वायु मंडल में रुक जाता है ये रुका हुआ वी किरण पर्थिवी को और गरम करता है अब देखिए इसके अंदर क्या होता है मैं बताऊं जैसे कि ये हमारा ली जाती है यहाँ पर लेकिन इसमें से कुछ जो पार्ट है दोस्तों वो नहीं जा पाता वो रुक जाता और वो किस वज़े से रुकता है वो हमारा जो ग्रीन हाउस जो होते हैं जैसे हमारे खेतों में आपने देखे होंगे कि तंबू के अकार की इस तरह से लगा दिये जा आपने आगे इसमें कि ये टार्वास आग। सबसी ज्यादा ये सबसे जादा उत्रदाइज के लिए वह यहां इससके लिए पर दूस्तों आता है कि हमारे green house है उसके अंदर कौन कौन सी gases सबसे ज्यादा प्रमुख्रोप से भाग लेती है एक तो जैसे की जलवास्प है ये इसके अंदर भाग लेता आप यहां से पढ़ ले ना बिलकुल असानी से आपको समझ में आ जाएगा जलवास्प मतलब यानि की हमारे वाता तो हमारे पास methane अब ये हमारे लिए काफी important है green house effect के लिए methane अब देखी methane दूसरी सबसे ज्यादा ज्यादा जरूरी greenhouse gas है ये carbon dioxide की तुलना में ज्यादा सक्तिसालिख होती है वैसे ये carbon dioxide की तुलना में कम concentration में मौज़ूद होती है इसके अलावा methane gas carbon dioxide की तुलना में बहुत क कम समय के लिए रहती है अब देखिए अब देखिए यहां पर इन दोनों का कंपेरिजन किया हुआ है बात आती है दोस्तों जो मिथेन गेस है वो ज्यादतर कहां पर उत्पन होती है मिथेन गेस मुख्य रूप से उसन कटी बंधे इलाके और उत्री वैस्ट लेंड में आगह हम बात करते है दोस्तों ऑजोन ओठीकी तो ओजोन के बारे में भी हमने पीछे पढ़ा है कि ओजोन क्या होती है अब बात आते हैं दोस्तों हमारे पास नांटरस ओखसाइड और फल्यू औरीनटीड गेस दोस्तों ये जो गेस है कोई ज़यादा इंपोर्टेट नही है क्योंकि आज तक इसमें से एक भी कोशन नहीं आया है मैंने इस गैस के बारे में कभी नहीं सुना तो आप चाहे तो यहां से पढ़ सकते दोस्तों यहां पर हमने नोट दिया हुआ है आप चाहो तो इसे पढ़ लेना और इसी तरीके से नाइट्रोजन ट्राइ- फॲॉराइड है यह भी कोई ज़्यादा इंपध्रोर्टे नहीं अगर आप चाहे तो यहां से पढ़ सकते हैं और वीडियो में हम जो हमर लें ज़्यादा इंपध्रोर्टे उन्हीं चीजों पर ध्यान दे रहे हैं अब आगे हमारे पास जो important चीज है वो क्या है दोस्तों यहाँ पे हमने कुछ प्रदुसक दी है और उनसे मनुस्य की स्वास्थे पर क्या प्रभाव पड़ा है तो वो सारी की सारी लिष्ट दे रखी है तो आप यह एक अबर जरूर पढ़ लेना दोस्तो जैसे बेंजिन है बेंजिन से क्या-क्या इफेक्ट होता है वो दिया है और उसके स्त्रोथ क्या है कहां-कहां से वो निकलती है कैडमियम है कैडियम कहां-कहां से निकलती है और उससे क्या-क्या इफेक्ट पड़ता है वो सारी चीज़े हमने यहां पे दी हुई है अब दे दोस्तों यहां पर हमने सारे की सारे चीज़े दी हुई है पूरी लिष्ट दी हुई है आप इसमें एक बार जरूर देख लेना और यह देखिए दोस्तों जैसे या आगे ना लेंड यानी की पीबी लेड तो इसके अंदर यह क्या है कि वहानों के दुहों से यह निकलता है इसमें से question आ चुका है तो ये चीज़े आप एक बार देख लेना और आगे दोस्तों हमारे पास ozone पर्त और ozone पर्त के बारे में भी हमने काफी सारी बाते पढ़ लिये दोस्तों अगर आप दुवारा से पढ़ना चाहे तो आप यहां से पढ़ लेना ozone पर्त क्या होती है और इ एर क्वालिटी इंडेक्स एक क्यू आई अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों यह हम देखते हैं यह सवच भारत अभ्यान के तहट 17 अक्टूबर 2014 को वायू गुणवत्ता सुचकांक जारी किया गया था इसमें क्या है दोस्तों इसमें कुछ आठ पर्दूसकों को सामि अथा परनवनो ओक्षाइड फिर है ओजोन, फिर है अमोनिया, फिर है सीसा और इसमें से कॉच्ण आया था दोस्तों अगर आपको ध्यान में हो तो हमने पहले वाली वीडियो में किया था कि निमनल लिखित में से कौन सी AQI लिष्ट के अंदर सामिल नहीं है यह कॉच्ण तो उस में क्या था दौस्तूर का अंसर thicken Qi Nossa था ता अब कर देक्सिता है दो सीएफसी सी स्में से कहीं भी नहीं दिया हुआ है तो दोस्तो सब्सक्राओं कोशन में से पूँछे जाते हैं और उसके बाद एक और जो इसमें important चीज है दोस्तों AQI जो index है उसका index का मतलब क्या है कि जो 0 से 50 की range जो होती है वो अच्छी मानी जाते है और उसका color क्या होता है green होता है उसके बाद वे 51 से 100 तक जो होता है moderate यानि कि उसको हम कुछ हद तक सही कर सकते हैं जो उसका रंग होता है yellow होता है उ यह unhealthy for sensitive group के लिए मानी जाती है और इसका जो रंग है दोस्तों वो आजाता है orange आजाता है तो आप यह जो पूरा का पूरा graph है यह वी आप देख लिना दोस्तों क्या पता इसमें से question आ जाए कि air quality index एक सो 51 से 200 तक किस के लिए सूचक है इसमें से यह चीज पूछ सकते हैं त दोस्तों हमारे पास राष्ट्य वायू गडवत्ता निगरानिक कार्यकरम यानि कि national air quality monitoring program अब इसके अंदर सबसे पहले तो हमें इसकी full form पता होना जरूरी है क्योंकि कई बार इसमें से direct full form भी वो पूछ लेते हैं अब देखिए इसके अंदर क्या है दोस्तों वायू मंड केंदरिय प्रदूर्शन नियंतरन बोर्ड दवारा किया जाता है इसका मुख्य उदे से चुनिंदा सहरों में वायू की गणवता के बारे में जानकारी देना है तो दोस्तों ये इसमें से कुछ important चीज है तो देखा कि हमारे लिए कौन कौन से प्रदूर्शक important है और उनक से मैं दोस्तों बार-बार कह रहा हूं कि दो कोशन जरूर आएंगे ही आएंगे तो इस वीडियो को आप चाहे तो दोवारा देख सकते हैं पूरे के पूरे जो नोट्स है उसको अपनी कौपी में नोट कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए वसी तना ही अगर आपको हमार अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिये और दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिये और घंटी का बटन जरूर दबाए ताकि आ आप हमारी आने वाली वीडियो चैनल देख सके थैंक्य दोस्तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम प्यूपिल एंड एन्वाइरमेंट के अंदर प्राकरतिक आपदा यानि की नेचुरल डिजाश्टर के वारेम बात करने वाले हैं दोस्तो इसमें से आज तक बहुत से कोशन आये हैं और हर बार एक से दो कोशन आने के संभावना रहती है तो प्राकरतिक आपदा कितनी तरह की होती है और उनसे क्या क्या एफेक्ट हुए और अपने जो इतिहास उसके दर कौन सी नेचुरल डिजाश्टर बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है उन सभी के बारे में आज हम पढ़ेंगे तो दोस्तो ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों सबसे भी हим बात करते कि प्राकरतिक आपदा होती क्या है एक प्राकरतिक आपदा एक प्राकरतिक जो 68 मयनिकि नेचरल हजार का परिणाम है जैसे कि जवाला मोखी विश्पोर्ट बोकम भोषकलन इतियादी यानि कि इसमें क्या होता दोस्तों अगर कोई भोकम पा जाए या सुनामी आ जाए या फिर भोषकलन हो जाए तो उससे हमारा बहुत ज्यादा नुक्सान होता है इस सारे किसारी क्या होते है नैचरल होते है नुक्सान होता तो इसे हम क्या कहते है प्राकरति कापदा कहते हैं यह हमारे लिए बस थोड़ा बेसिक समझने के लिए जरूरी है कि क्या होता है और इसमें जो में इंपोर्टेंट कॉश्चन आएगा वो यह आएगा दोस्तों कि जो कोई दे देगें कि जैसे हे थी कामी उठती है तो उसे हम क्या कहेंगे प्राकरतिक खत्रे कहेंगे तो यह दोनों के दोनों एक दूसरे से मिलते हुए हैं और आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारे जो प्राकरतिक आपदा है वो कितने त्रहकी होते हैं उनके बारे में हम बात करते हैं दोस्तों इसमें से टाइप में से भी कोशन आये हैं कई वार तो इनके सभी टाइप हम देख लेते हैं देखे सबसे पहले हम बात करते हैं भूगर्विया आपदा यानि कि भूमी से जो जो आपदा होती है एक होता है जवाला मुखी फिर होता है भूकम फिर होता भूसकलन फिर होता हीम संकलन फ है हमारी बाड आते है उसके बाद लिमनिक उद्दगार आता है फिर सुनामी फिर बादल का फटना और उसके बाद दोस्तों अगर मौसमी आपदा की बात करे तो इसके अंदर बरफानी तुफान आ गया चक्रवात आ गया सूखा गया दोस्तों सूखे से एक बार कोशन आया था कि भारत के अंदर सबसे ज्यादा जो प्राकरती कापदा होती हो किस वज़े से होती है तो उस टाइम पे ये करीब 2012-13 में आया था उस टाइम पे सूखा था लेकिन आज की टाइम में हो सकता है कोई और प्राकरती कापदा सबसे बड़ी हो तो वह हम आगे देखेंगे और आगे दोस्तों हमरे पास जैसे की गरम लहर है जैसे लूव गिरा चलते उससे काफी नुक्सान होता है फिर जैसे सीथ लहर फिर है हरीकेन और उसके बाद हम बात करते हैं जैसे टॉर्नेड हो गया उसके बाद है दोस्तों जैसे की अकास गंगा के दर हमारी जो जो आप ंपदाई होते हैं ज्यस्सें strategist होसके की दूसरे था गया है ऑर उसके बार मानों के दोबारे जो जो आपदाई हो सकते हैं . ओव बहुत काथ और मिंसीन अपरिदन कृम की हैर्द काटःफे है हुमारा बांध जनी तो भूकंप हो गया भोस कलन हो गया तो काफी तरह की ऐसी कृयाई हैं जो मानव करता हूँ उससे बहुत जादा नुक्सान होता है उसके बाद में जैसे हम बात करें की रसाelी कापदा रसाelी कापदा के इंदर जैसे की नावी के विस्पोट हो गया रेडियो थर्मी वीकर्ण हो गया, साघर में तेल वहाग टंकरों से पेट्रोलियम का रिसाओ हो गया और उसके बाद हम जैसे बात करें जैवी कापदा, जैवी कापदा के अंदर जैसे जन्र संख्या विष्वोट हो गया, युदग का आकरमन हो गया, महावारी हो गया यानि कि कोई बिमारी हमारे अक्षेतर में फेल गई है तो यह होता है और उसके बाद में जैसे प्रोध्योगी की आपदा के बात करें तो हम इसके अंदर प्रिवहन दुरुगटना हो गया यानि कि हर साल बहुत जादा दुरुगटना होती है और अध्योगी की दुरुगट आजाए और अब बात करके दोस्तों जैसे कि भूखम्प है भूखम्प है इस से क्या क्या एफेक्ट होता है और आज तक कहां कहां पे कितना भूखम्प आया है पृत्वी किस्थे से अचानक खिलने को भूखम्प या भूचाल कहते इसमें धर्ती की दरारे पड़ जाते हैं तेज जटके लगते हैं और इसमें से एक वर कोशन यह आए था दोस्तों कि जो भूकमप है वो किसके दवारा मापा जाता है तो इसका अंसर था दोस्तों रियक्टर स्केल और मरकेली स्केल था तो यह चीज आप थोड़ा ध्यान दे लेना इसके अंदर और दोस्तों स्केल से ही मापा जा सकता है और अगर तुफान हमारा 2 से 2.9 तक आए तो खलका सा कमपन होता है और 3 से 3.9 आए तो कोई ट्रक आपके नजदीक से गुजर जाए ऐसा एहसा सास होता है तो पूरा का पूरा दिया हुआ दोस्तों जैसे कि हम बात करते कि 5 से लेके 5.9 तक आए तो furniture हिल सकता है और 7 से 7.9 आये तो इससे क्या होता है दोस्तों इमार्थ गिर जाती है जमीन के अंदर pipe फट सकता है और जो दोस्तों 9 और 9 से उपर का जो होता है वो बहुत ज़्यादा भेंगर होता है इसमें बहुत ज़्यादा तबहाई हो सकती है तो इसको आप एक वर देख लेना दोस्तों इसमें से एक वर question आया था और इसमें से एक वर ये भी question आया था दोस्तों कि जो reactor scale के उपर जो हमारा point होता है जैसे कि मान के चलते है तीन से ये चार पे जा रहा है एक बढ़ रहा है तो ये होता है इसका मतलब तो इसमें से इस तरह से एक वर question आ चुका है तो आप इसको एक वर ध्यान से देख लेना और और इसके अंदर किया दोस्तों फिर सिवी के अंदर की पलेटों में हलचल और टक रहाने की वज़े से भूकम पाता है 26 जनवरी 2001 में गुजरात में विनासकारी भूकम पाया था इसमें 20 हजार से अधिक लोगों की जान चली गई थी और उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं सुनामी की अब देखें सुनामी का आर्थ है बंदर गाह की तरंगे यानि कि जो हमारा समुंदर होता समुंदर के पास जो घाट होते उन पर बहुत बड़ी बड़ी तरंग आते हैं इससे क्या होता दोस्तों समुंदर तल में हलचल भूकम पदरार विस्थापन इत्यादी हो जाता है और ये जो लहरे हैं दोस्तों ये 15 मीटर उन्ची तक हो सकती है दोस्तों 400 किलोमेटर परती घंटा भी हो सकती है और दोस्तों 2004 के अंदर हिंद महासागर में सुनामी आने से 2.8 लाख लोग मारे गए थे ये संख्या बहुत ज्यादा बढ़ी है दोस्तों अब आगे बात करें दोस्तों हम चकरवात यानि की तुफान की अब देखी इसके अंदर क्या होता है हमारे देश में चकरवात प्राय बंगाल की खाड़ी में आते हैं ये समुन्दर की स्थाय पर निमन वायुदाव के काण उत्पन होते हैं ये तेज हवाए बारिस के साथ गोला का रूप में दोड़ते हैं तो समुन्दर तट पर जाकर भैंकर विनास करते हैं यह रफ्तार के अनुशार एक से पांच सरेनी तक होते हैं इनकी गती दोस्तों 280 किलोमेटर पर ती घंटा हो सकती है और देश में 1849 में कोरिंगा चकरवात आया था जिसमें 20,000 से अधिक लोगों की मौत हो गई थी और उसके बाद दोस्तों जैसे हम बात करें की हमारे पास है सूखा अब देखिए सूखे के अंदर क्या होता है सूखे में किसी वी स्थान पर कई महिनों सालों तक कोई वर्सा नहीं होती जिसके कारण भूज अलकास तर बिलकुर नीचे गिर जाता है और ज़्यादतर जो सूखा है दोस्तों वो राजसान के अंदर रहता ही रहता है और इससे दोस्तों हमारा खेती पर बहुत ज्यादा एफेक्ट पड़ता है और अब यह देखे दोस्तों तीन त्रहका हो सकता है एक मोस में सुखा हो सकता है एक जलिय सुखा हो सकता है और एक क्रिसी समंदी सुखा हो सकता है कई महिनों तक वर्सा नहीं होने से भूज अलका अत्य धिक दोहन यानि कि जब ट्यूवल वगरा से बहुत ज़्याद हम पानी खेंचने लग जाते तो वहाँ पे और वी ज़्यादा स्थेती खराब होने लग जाती है और उसके बाद में जैसे हम बात करें दोस्तों हिम संखलन यानि कि जो हमारे वर्फ के बहुत बड़े बड़े पहाड है वो पिंखलने से क्या होता कि हमारा जो समुंदर का सतर है वो काफी बढ़ जाता है और इससे काफी तरह की प्रॉब्लम होने लग जाती है उसके बाद है दोस्तो हमारे पास जवाला मुखी यानि की वोल केनो अब इसमें क्या होता है दोस्तो जवाला मुखी में पर्थवी के भीतर से गरम लावा राख गैस का तिरो विस्पोर्ट होता है यानि की पर्थवी के अंदर से जब राख निकलती है गरम हावा निकलती है या फिर आग निकलती तो उसे हम क्या कहते हैं जवाला मुखी कहते हैं इसके अंदर क्या होता है दोस्तों ये काफी तरका हो सकता है जैसे कि एक तो जवाला मुखी होता कि वो कॉंटिनिसली चलता रहे और एक हो सकता कि कभी कवार हो और इससे क्या होता है दोस्तों इसी वर् वो बहुत ही जहरिला होता है और विशवर्ट होने पर यह सो किलोमेटर से अधीक के दाइरे पे फैल जाता है और उसके बाद में जैसे महावारी यानि कि जो हमारे अक्षेतर में बहुत बढ़ी बीमारी फैल जाए तो उसे महावारी कहेंगे और जैसे कि यह काफी तरह से हो तो उससे भी हो सकता है या फिर पानी के अंदर को से गलत चीज मिल जाए तो उससे भी हो सकता है 2009 में पूरे विशो में H1N1 एन फिलुंजा यानि कि स्वाइन फिलू की बिमारी फैल गए थी इसके बारे में हम सभी को पता है और दोस्तो अब हम बात करते हैं दुनिया की कुछ प्राकरतिक आपदाओ के बारे में अमरिका में तोफान अमरिका में सेंडी कैटरिना टॉर्नेडो तोफान अब तक हजार लोगों की जान ले चुके है दोस्तो इसमें से ये कोशन आए सकता है कि जो कैटरिना तुफान है वो कहां पे आया था तो वो दे देंगे भारत, अमरिका या फिर जापान इस तरीके से देंगे तो ये हमें पता होना चाहिए वर्स 2012 को आए इस तुफान से हालांकि ज्यादा लोग नहीं मरे लेकिन इसने पुर्वी तर्स लेकर ग्रेट लेक तक तेरा सो किलो मिटर का इलाका तबाह कर दिया था और इससे अर्वो डॉलर की संपत्य का नुक्सान हुआ था उसके बाद हमें बात करते हैं दोस्तों सेंडी तुफान सेंडी तुफान के कान अमरिका में जल पर लेकि स्थेती निर्मित हो गई थी इस तुफान की भयावकता का अंदाजा इस वात से लगाया जा सकता है कि इसकी हवाओ की रफतार 120 किलो मेटर पर तिक घंटा थी दोस्तों यहाँ पर जो चीज ध्यान रखने वाली है हमें यह रखना है कि जैसे सेंडी तुफान है वो कहां पर आया था ठीक है यह चीज पूछी जाती है कोशिन पेपर के अंदर और उसके बाद दोस्तों जैसे कि इरान में भूकम पाया था तो इसमें 2012 के अंदर आया थ दोस्तों 306 लोगों की मृत्य हो गई थी और 5000 से अधिक लोग प्रभावित हो गए थे और उसके बाद में जैसे कि हम बात करें दोस्तों उसके बाद दोस्तों जैसे कि जपान में आई शुनामी 2011 को जपान में आई शुनामी ने पूरे देश को चपेट में ले लिया जपा विश्वांब को तुक्त की वजए से बहुत ज्यादा नुक्सान वहां पे व wün अगया था रए इस दुफान से क्या हुआ थे कि जो प्रमान सी अंतर नश्ट भो गया था इसे क्या चीजिगे ये इससे पढ़ने चाने बात करें दोस्तों जावा सुमात्रा दवीप में सुनामी दो होजार च्यार में 9.3 तिवरता से भुकम के चलते हिंद महासागर का सिना सुनामी से दहल गया था दोस्तों 9.3 जो तिवरता होते वह बहुत ज़्यादा तिवरता होते इसके अंदर सब कुछ तवा होने की संभा होना होती है सुनामी से दोस्तों 14 देश प्रभावित हुए थे जिसके अंदर मुखे रूप से भार्त इंडोनेशिया सिरलंका बांगला देश और थाइलेंड थे और उसके बाद में जैसे कि दोस्तों हमने यहां पे कुछ प्रमुख तुफान विगरा दी हुए आप यहा में आया था इस तरह से कोशन इन में से आये हुए है जैसे कि इसमें एक सुनामी का आया वा था और आगे हम बात करें दोस्तों जैसे यहां पर यह भी आप देख लेना एक साइंकलोन से आया था एक हरीकेन से भी कोशन आ चुका है और अब बात करें दोस्तों जैसे कि रिस प्रानक तुफानों और सुनामी में करीब 2783 लोगों की जान चली गई थी और ये जो तुफान था दोस्तों 7.5 तिवर्टा का तुफान था और इसके अंदर 3,30,000 लोग प्राभावित हुए थे उसके बाद दोस्तों जैसे की गवार्टे पाला में जवाला मुखी विस्वो प्राभावित हैं तुफान था दोस्तों 25 लोगों की मिलती हो गई थी ये कहां पर आया था मध्य अमरीका के अंदर आया था दोस्तों उसके बाद दोस्तों जैसे की के अंदर बाड़ आई थी भार्टे सबसे दक्षिनी राजे के ल में अगस्त में आई भीशन बाड़ न से कोई कोशन और 2018 में दोस्तों जपान के अंदर बाड़ आई थी और इससे क्या हुआ था कि 200 से ज्यादा लोगों की मिलती हो गई थी नंबर पांच पे दोस्तों पाकिस्तान में हिट वैव का प्रकौप रहा था इससे क्या हुआ था दोस्तों पाकिस्तान के कराची सहर मे माई में जो ताप माने 104 डिगरी फेरेनाइट से उपर चला गया था जिससे क्यावा तेज गर्मी बिजले की कटोती और रमचान का महीना होने की वज़े से सहर में करीब 180 लोगों की मृत्यू हो गई थी तो दोस्तों यहां से साइध एक कोशन आज है करंट में आज के लिए वसीतना ही दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को लाइक कीजिए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहुतास निमी है और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट्वर्ल दोस्तो आज हम प्यूपिल एंड एनवायरमेंट के अंदर जेव विविजिता यानि की वायर डायरिस्टी के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो इसमें से वैसे तो बहुत ज्यादा कोशन नहीं आया है लेकिन फिर वी यह जो टोपिक है हमारे ले काफी इंपोर्टन है क्योंकि इसमें से जैसे रेड़ वुक डेटा है इसमें से कोशन आने की संभावना है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से दोस्तो स्योर नेट और जारफन लेने के लिए आप हमारा पेड़ कोर्स भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टेडी नोट्स देंगे वीडियोस देंगे 2012 से दिसमेर 2019 तक सभी शिट के कोशन पेपल देंगे जैसे कि रिसर्स के जो क सब्सक्राइब से यानि की वायव डायरष्टी होती क्या है देखे पृतिवी के वीविषिंद आवासों में त्रह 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 के पादोप वे जिव जनतु की ऊपस्थिति को हम जैसे विविजता कहते हैं अब देखिए हमारी प्रिफिवी पर काफी तरह के जिव जनतु झिनमें से काफी विलूप्त हो चुके हैं और कुछ विलूप्त होने की कगार पर हैं तो इन सभी को क्या कहते पाया जाता हूँ जैसे कि हम बात करें सांप सांप हमारा काफी परजातियों के अंदर पाया जाता है इसी तरीके से अगर हम धान की बात करें तो धान की परजातिया पचास हजार से अधिक पाई जाती है आम की जो परजातिया है वो दस एक हजार से ज्यादा पाई जाती है तो इस हम क्या कहते है अनुआनशिक विवितिता कहते है और उसके बाद हम बात करें जैसे जातिय विवितिता अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों यह विवितिता जातिय स्तर पर होती है जैसे पुर्वी घाट के तुलना में पस्चिमी घाट में तरह तरह की अभ्यचर जातिया रहती है और आगे हम बात करें जैसे पारिश थिति के विविदिता यानि की जो हमारा भगोलिक अक्षित्र है उस हिसाब से जो विविदिता पाई जाते हैं उस हम कहते हैं इकोलोजिकल डाइवर्श्टी कहते हैं इसके अंदर जैसे की भारत में रैगिस्तान वर्षावन पतज़ड़ वन आधी की पारित अंतर विविदिता नार्वे से अधिक है और इसके बाद दोस्तों जो हमारी इंपोर्टेंट चीज है वो है हमारी IUCN यानि की अंतराष्ट्रिय प्रकर्ति सरंग्षन संग इंटरनेशनल यूनियन फोर कंजर्वेशन आफ नेचर दोस्तों ये हमारे काफ़ इंपोर्टेंट है क्योंकि ये एक Red Book Data लिष्ट जारी करता है जिसके अंदर हमें ये वताया जाता कि कौन सी जो जाती है वो संकट ग्रस्त है विलुप्त होने की कगार पे है या जो विलुप्त हो चुकी है इसके बारे में हमें पूरी जानकारी मिलती है अगर इसके अंदर हम कुछ बेसिक चीज देखे कि IUCN की स्थापना कब होई थी तो 1948 के अंदर फ्रांस के अंदर होई थी और इसके जो परमुख थे वो कौन थे जूलिया था यहाँ पर आप इनके नाम पढ़ सकते हैं और इसके अंदर जैसे की स्रेनी अब स्रेनी की बात करना काफी जरूरी है दो तो यह जो रेड वुक डेटा है यह 9 स्रेनियों में विवाजित होती है सबसे पहले हम बात करते हैं विलुप्त जाती की जाती का कोई भी जीवित सदसे नहीं बजाओ तो उसे हम क्या कहेंगे विलुप्त कहेंगे और उसके बाद में जो second category आते है वन विलुप्त यानि कि वो जाती जो केवल वनों से विलुप्त हो गई हो और कही ना कही और दूसरे एक छेतर में पाई जाती है तो उसे हम क्या कहेंगे वन विलुप्त कहेंगे और उसके बाद दोस्तो ऐ सुरक्षित के अंदर जाती की वनों में संकट गरस्त हो जाने की संभावना हो उसे हम कहेंगे ऐ सुरक्षित तो दोस्तो यहाँ पे 9 काटेगरी दियुए है आप इन 9 की 9 को पढ़ लेना और साथ के साथ हमने इंगलिस में भी इनके नाम दिये परजातिया संकट गरस्त चल रही है और इसके अंदर दोस्तो और जो चीजा वो हम देख लेते हैं IUCN दवारा जारी लाल सुची में अब परजातियों की संख्या टोटल कितनी होगी है 93,577 होगी है जितनी भी 9 काटेगरी उनके अंदर कितरा है टोटल 93,577 है और जिन में परजातिया विलुप्त हो चुकी है जिससे कुल विलुप्त परजातियों की संख्या बढ़ कर 800,577 हो गई है और उसके बाद जैसे 1700 परजातिया नाजुक स्थिदी के अंदर अभी चल रही है और उसके बाद हम जैसे बात करें कि नई सूची के अनुसार 19 परजातिया जो फूफू सीमा प्रमाणू दुरुगटना क्रीशी रसायनों से अत्यधिक प्रयोक के कान जपान का दो केच्वा परजातित था आश्ट्रेलिया का बार्टेली अब धीरे धीरे संकट गरस्त स्रेनी से उस्तर स्रेनी में सामिल हो गया है यह चीज हमें ध्यान रखना जरूर है और और भी इसमें काफी सारी चीजे दे हुए है दोस्तों आप यहां से पढ़ लेना बिल्कुल असान है और जैसे कि हम इसमें बात करें कि विग्यानिकों के अनुसार अब खत्रा जलवायू परिवर्तन से जादा वैव विविदता के नष्ट होने से है यह चीजी भी ह में से कुछ ज्यादा कॉश्षक नहीं आ लेकिन फिर भी आप एक बार इस लिश्ट को ढूरूर देक लिना साय किya प्ता इसमेंसे कोई कॉश्षक आजए जैसे की अन्सी नैसिनल पार्क कहाँ पे कर날 का के अंदर है Βगवान महाविर नैसिनल पार्क है गोवा के अंदर तो यह पूरी की पूरी लिश्ट दी गई है, यहाँ पर आप देख लेना दोस्तों जैसे की डाची गाम कहां पे, शीरी नगर के अंदर है, यह सारी की सारी आप एक बार देख लेना, क्या पता साइद इसमें से कोई question आ जाये, और इसके बाद में जैसे हम बात करें दोस्तो यह देंदी है फिप्टी वन रश्टी है नेशनल पार्क दिये हैं आप यह एक बार देख लेना उसके बाद जैसे कि हम बात करें दोस्तों इंपोर्टेंट डैम इन इंडिया विद रीवर अक्रोस यह इसमें से दोस्तों साइद इसमें भी एक कोशन आने की संभावना है ज् क्लेशित करेंसे पूरा रटने की जरूरत नहीं आए बस इक बार इसलिश्ट को देख ले ना की कौनसा डैम बनाया हुआ है वह आप hypothetical है वह कहां पर है ओडीशाה के अंदर दिया हुआ है और उकाईडाम है वह गुजरात के अंदर दिया हुआ है तो यह आप एक बार के अंदर दिया हुआ है जम रानी डैम है वो कहां पर उत्रा खंड के अंदर दिया हुआ है तो आप एक वार इसको देख लिए ना दोस्ता और दोस्तों आज के लिए वसे इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए चेर थैंक यू दोस्तों एंटी ए यूजिस नेट यानि निमिजिनेट डाउलोड इट आउन गूगल प्ले स्टार हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और अब सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमिजिनेट पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं प् कोशन आने की संभावना है जैसे कि रामसर समिलन हो गया हमरा पृत्वी समिलन हो गया और कयोटो पयोटो प्रोटोकोल है उसमें से कोशन आए है मोंट्रिल प्रोटोकोल है उसमें से कोशन आए है तो दोस्तों ये सभी टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी ह तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना, उल्ध्यान से देखना, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा important होने वाली है दोस्तो श्योर नेट और जारफ लेने के लिए आप हमारा paid course भी जोईन कर सकते हैं इसके अंदर दोस्तो हम आपको सभी 10 unit के study notes देंगे, videos देंगे, 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper देंगे जैसे कि research के जो question आउच के अलगी हुए, teaching के अलग है, communication के अलग है इसके साथ साथ दोस्तो आपको इस course के अंदर live mock test मिलेंगे अगर आपका किसी भी तरह का कोई स्वाल जवाब होता तो आप हमें वर्सप के ज़िए भी पूछ सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तो हम आपको old year question paper second भी देंगे 2019 तक तो किसी भी दोस्तो हमारा एक course जोईन करना तो आप हमें इस वर्सप नमर पे message कर सकते हैं दोस्तो जयव विवित्यता समेलं यानि की CBD की स्थापना विभीन सरकारो दवारा 1992 में रियो डी जनेरिया यानि की पृत्वी सिखर समेलं के दुरान की गई थी इस दुरान दोस्तो 193 सरकारो दवारा इस पर साइन कीए गई थे और इसके उन्दर क्या विक्षित करना था और इसे दोस्तों अकफर सतत विकास के संबन्द में देखा जाता है यानि कि सुस्टेंड डवलपमेंट गोल के रिलेशन के अंदर इसको देखा जाता है और इसके जो दोस्तों 2020 तक जो लक्षे हैं वो हम देख लेते हैं 2010 के अंदर जपान में CBD पक्सकार के सम्मेलन में 193 देशों की सरकारे एकित्रित हुई थी और इस दुरान दोस्तों एक 20 सुत्रिय योजना को अपनाया गया था जिसे 10 सालों में लागू किया जाना था और इसके इस दुरान क्या करना था दोस्तों 10 सालों के अंदर विस्व में 17% भूमी को सरक्षित छेतर के में बढ़ावा देना 2020 तक हमारे महा सागरों के 10% अक्षितर को समुंदरी सरक्षित छेतर के रूप में कवर करना था इसके दो मुख्य लक्षे ये थे और उसके बाद दोस्तों और भी काफी तरह के हमारे सम्मेलन हुए थे उन सभी के बारे में हम धीरे धीरे पढ़ेंग दोस्तों इसकी जो फुल फोम है ये हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसमें देखते हैं दोस्तों क्या इंपोर्टन बात थी यह एक अंतराश्टिय समझ होता है जिसका उदिस से वायू मंडल में ग्रीन हाउस गैंसों के उत सरजन को नियंतरित करना है दो इसमें से इस तरह से कोशन आये हैं तो ये हमें पता होना चाहिए तो ये जो हमारा UNFCCC है इसका जो उदिस से था वायू मंडल में ग्रीन हाउस गैंसों के उत सरजन को नियंतरित करना था ये हमें पता होना चाहिए यह समझोता जून 1992 के पृत्वी सिखर समेलन के दुरान किया गया था और इसमें और चीज़ देखते हैं दोस्तो क्या इंपोर्टन्ट है 1995 से लगाता रहा है UNFCCC की वार्षिक वैठको का आयोजन किया जाता है और इसी के तहट दोस्तो 1997 में बहुत चर्चित क्योटो समझोता हुआ था अब ये जो क्योटो समझोता है दोस्तो य कि वार्षिक वैठक को Conference on the Parties के नाम से माना जाता है दोस्तो जो UNFCCC है इसके अंदर काफी देश भाग लेते हैं तो उन सभी देशों की एक पार्टी है उसे हम क्या कहते हैं Conference on the Parties यानि की COP के नाम से पुकारा जाता है और इन पार्टी की जो वैठक होती है दोस्तो जो सम समेलन हुए आस तक उन सभी पे मेन मेन पे हम बात करते हैं COP का जो सबसे पहला समेलन है दोस्तो ये 1995 को हुआ था और ये जो सबसे पहला समेलन है ये जरमनी की राजधानी बरलिन में हुआ था और उसके बाद में दोस्तो 1997 का जो हुआ था उसका क्या प्रिणाम निकला था क क्योटो प्रोटोकोल की स्थापना हुई थी और दोस्तों जो क्योटो प्रोटोकोल है इसके बारे में हम बहुत ही अच्छे से आगे पढ़ेंगे अभी थोड़ी देर में और उसके बाद दोस्तों जैसे की COP8 हुआ था यह दिली के अंदर हुआ था उसके बाद में चार नमबर पे हैं दोस्तों COP11 मौन्ट्रियल प्रोटोकोल भी कहते इसे और इसको मौन्ट्रियल एक्षिन प्लान भी कहा जाता है इसके अंदर यह निरने लिया गया कि क्योटो प्रोटोकोल को 2012 तक बढ़ाया जाएगा और उसके बाद में दोस्तों जो हमारा है इंपोर्टेंट COP15 यह 2009 के अंदर हुआ था और यह कहां पे हुआ था कोपेन हेगन के अंदर हुआ था और इसका जो लक्से था दोस्तों इसमें क्या था कि सदस्य देश कारवन उत्सरजन कम करने है तो सवेम अपने लक्से निर्धारित करेंगे उसके बाद दोस्तों COP16 2010 में हुआ था यह हुआ था कैनकुन के अंदर हुआ था और इसके अंदर हरित जलवायू कोस की स्थापना की गई थी उसके बाद दोस्तों COP18 2012 में हुआ था ये दोहा कतर के अंदर हुआ था इसके अंदर क्योटो प्रोटोकॉल को वर्स 2020 तक बढ़ा दिया गया था और उसके बाद दोस्तों हमारे लिए इंपोर्टन्ट है दसन नमबर वे वर्स 2015 में आयोजित COP21 इसके अंदर दोस्तों एक इतिहासिक पैरिस सम्मेलन हुआ था और इसके बारे में भी दोस्तों हम आगे बात करेंगे ये भी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है और उसके बाद दोस्तों जो हमारा अभी का करंट का जो हुआ है वो हुआ है COP24 ये दोस्तों 2 से 15 दिसंबर 2018 को पोलेंड के कोटिवीस के अंदर हुआ था इसकी जो खास वाक्ते थी वो हम देह लेते हैं पैरिस समझोते के कारियन वेन के लिए दिशा निर्देशो तोर तरीको नियमों को अंतिम रूप देना और दूसरा था दोस्तों सुविधा परदान करने वाले ताला नुवा समवाद 2018 का समापन करना ये इसकी दो मुख्य बाते थी दोस्तों अब हम बात करते है COP25 यानि कि दिसंबर 2019 में जो इवेंट हुआ है उसके अंदर क्या क्या हुआ था इसके अंदर देखे United National Framework Convention of Climate Change यानि कि UNFFC के अंतरगत COP25 का जो सम्मेलन था वो कहां पे हुआ था इसका आयोजन दोस्तों राजधानी मेंडरीड के अंदर हुआ था 2 से 13 दिसंबर 2019 के बीच में हुआ था और ये कहां पे है स्पेन की राजधानी है दोस्तों यहां पे ये हुआ था ये कोश्चन मेवी इसमें आज सकता है और इसके अंदर क्या-क्या मुख्य विंदू थे उनके बारे में हम देख लेते हैं स्पेन में आयोजित इस सम्मेलन की अध्यक्सता चिली सरकार दवारा की गई थी क्योंकि चिली ने देश में आंतरिक कारणों के चलते विरोध प्रदर्शनों को देखते हुए इस सम्मेलन के आयोजन में ऐसमर्थता जताई थी तो ये चीज हमें ध्यान में रखना जुरूरी है और उसके बाद दोस्तों इसमें जो मुख्य चीजे हैं वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो पॉइंट है एक मिनिट रुके मैं आपको बताता हूँ ये जो पॉइंट है इसमें COP25 का प 97 के कयोटो प्रोटोकॉल का स्थान लेगा तो इसके अंदर दोस्तों रूल बोक के अंदर जो कुछ मुद्दे थे उनके उपर विचार करना इसका मुख्य उदेश से था इसके अंदर और इसके अंदर जैसे उपर है ये भी हम पढ़ लेते हैं यह जलवायू वारता जलव और इसके अंदर जो इंपोर्टन चीज है वो और मैं आपको बता देता हूं उक्त रिपोर्ट में कहा गया था कि वैस्विक तापमान को 1.5 डिगरी सेल्सियस तक सीमित करने का पैरिस समझोते का लक्सिया अब ऐस संभव होने की कदार पर है पैरिस समझोते में यह कहा गय बढ़ता हुआ जा रहा है तो यह कुछ बाते जो हमें याद रखना जरूरी है इसके बाद में बैठक में चिली मैडरीड टाइम आफ एक्सन नामक दस्तावेद जारी किया गया यह कोशन इसमें आ सकता है दोस्तों वो कह सकते कि मैं सी ओ पी टॉन्टिफाइव में क्या ज सतत विकास तथा गरीवी अनमोलन में जलवायू परिवर्तन से उत्पन हाने होने वाली बाधाउस से निपटने के लिए IPCC दवारा राष्ट्रों को दिये जाने वाले विग्यानिक सुझावों की सरहाना की गई थी ठीक है यह चीज़े आप यहां से पढ़ लेना और किसी COP26 जो 2020 के अंदर होने वाली थी लेकिन ये क्रोना वाइरस की वज़े से स्थगित कर दी गई है इसके बारे में भी कुछ चीज़े हम पढ़ लेते हैं यहां पे गलास गलास गो में नौंबर में आयोजित होने वाले सयूप राष्टर के COP26 जलवायू परिवर्तन सम्मेलन क COVID-19 की वज़े से स्थगित कर दिया गया है यह निरने जलवायू परिवर्तन पर सयूप राष्टर कन्वेंशन फ्रेमवर्क के COP व्यूरो ने यूको और इतालवी भागी दारी के साथ मिलकर किया है और इसके अंदर दोस्तों एक जो इंपोर्टन चीज थी इसके अंदर व जो के साथ चर्चा के बाद किया जाएगा यानि कि जो COP26 के नई तारिफ क्या होगी वो अभी डिसाइड नहीं है वो आगे आने वाले समय में डिसाइड होगी तो ये कुछ चीज़े दोस्तों इसके अंदर और आगे हम बात करते हैं दोस्तों जो हमारी प्रोटोकोल है काफी इंपोर्टेंट उन पर हम बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों हमारे पास नगोया प्रोटोकोल ये 2011 के अंदर हुई थी नगोया प्रोटोकोल जिसे ABC प्रोटोकोल भी कहा जाता है और ये क्या है दोस्तों 29 अक्टूबर 2010 को इसे सभीकारक किया गया था इसके अंदर क्या important है दोस्तों भारत की दृष्टी से हम देखते हैं ये हमें ध्यान से पढ़ना जुरूबी है भारत के लिए ये है प्रोटोकल अतिमहतोपूर्ण है क्योंकि वहें अपने अनुवानसिक संसाधनों कहते हैं तो यहां से हमें थोड़ा ध्यान से पढ़ने की जुरूद है आनुवानसिक संसाधनों उससे जुड़े पारंप्रिक ज्यान यानि कि हमारे देश के अंदर बहुत पारंप्रिक ज्यान है दोस्तों तो उसकी कुछ चोरी हो गई थी अनुचित्य उपयोग का पीडित रहा है जिसे अन्य देशों में पेटेंट करवाया गया यानि कि भारत के अंदर कुछ ऐसी चीजे हुई है दोस्तों जो पारंप्रिक ज्यासे कि हम बात करें कि हल्दी वगरा नीम वगरा हो गया उनसे हमने कई दवाया वगरा बनाई है तो उनका पेटेंट किसी और देश ने करवा लिया है तो इस वज़े से भारत इससे काफी दुखी रहा था तो ये जो नगोया प्रोटोकोल थी इसके अंदर ये मुद्दा उठा था तो ये हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है और उसके बाद हम बात करें दोस्तों हमारे पास है जैव सुरक्षिया पर कारट गेना प्रोटोकोल 2000 के अंदर हुई थी इसके अंदर क्या था दोस्तों इसे 29 जनवरी 2000 को सविकार किया गया था और मानव सवास्थे को कोई नुक्सान नहीं पहुंचे यानि कि इसके अंदर ये बात कही गई है कि दोस्तों जो हम प्रिवेन वगरा चला रहे हो इस तरीके से चलाए जिससे हमारा काम भी वन जाए और हमें हमारे सवास्थे पर हमारी जो प्रियावरन है उस पर किसी वी तरह का कोई नुक्सान ना हो इसके अंदर ये बात कही गई थी और उसके बाद है दोस्तों आईची जैवी विविदिता लक्षे है आईची लक्षे या टार्गेट का सम्मन्द जैवी विविदिता पर दवाव को कम करते हुए इसके लाभों को सभी में बढ़ाने से है दोस्तों इसका मतलब ये है कि हमारे उपर जो जैवी विविदिता का दवाव है वो ज्यादा ना डाला जाए और उस दवाव को कम करके उसका जो लाभ है वो सभी को दिया जाना चाहिए इसका मतलब ये है आईची लक्षे में मुखे रूप से पांस रन नीती लक्षे है दोस्तों आप ये यहाँ पर पढ़ लेना बिलकुल असान असान है और दोस्तों राम सर समयलन एक मातर अंतरसासी संधी है जो अद्र भूमियों यानि की वैट लेंड से संबंदित है उनके संसाधनों के सररक्षन और उपियोग से संबंदित है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसे आदर भूमियों पर समेलन यानि की कन्वेंशन ओन वैट लेंड से भी कहा जाता है और रामसर समेलन का जो सची वाली है दोस्तों वो सवीजर लेंड के अंदर सथित है ये चीज़े हमें पता होना जरूरी है उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड फॉर नेचर और इसकी स्थापना हुई थी 1961 के अंदर वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड फॉर नेचर एक अंतराष्टि गैर सरकारी संगठन है ये चीज़ हमें पता होना चाहिए दोस्तों और इसका जो मोख्याला है वो स्वीजर लेंड के अंदर है संगठन का जो उदेश से है वो वन्य जीवों का सरक्षन तथा पर्यावरण का तथा पर्याव पता होना जरूरी है और एक चीज़ थी हमारी रेड डेटा बुक कोन परकासित करता है वो भी हमें पता होना चाहिए वो मैंने आपको पिछली जो वीडियो है उसके अंदर बताई थी और उसके बाद दोस्तों हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है प्रित्वी समेलन या रियो डी जनेरा समेलन 1992 के अंदर हुआ था प्रियावरण में परदोसन के कारण पूरी प्रित्वी परदोसित हो रही है और इसी को मद्दे नजर रखते हुए दोस्तों सन 1992 में ब्राजिल के रियो डी जनेरिया सहर में विश्व के 112 देशों ने प्रित्वी समेलन का प्रित्वी समेलन का ओरीजन है वो कहां से हुआ था वो हुआ था मानुविय प्रियावरण पर सयुक्त राष्टर समेलन से हुआ था ये चीज हमें ध्यान रखना जरूरी है और और इसके अंदर जो मुख्य बात दोस्तों वह आप यहां से देख लेना यह बिल्कुल असा है दोस्तों आप इस पर थी समेलन की जो दो उपलब्धिया थी दोस्तों उन पर हम बात करते हैं पहली ये एजेंडा 21 और दूसरा है रियो घोशना अब देखिए एजेंडा 21 यह एक अंतराष्टिय दस्तावेज है जिसे समेलन के 182 देशों के परतिनीधियों दवारा अपनाना ही अपनाना है कोई जरूरी नहीं है उनकी इच्छा है वो अपना भी सकते और नहीं भी अपना सकते और इसके जो मुख्य जो उदिस से वो हम देखते दोस्तों इसके अंदर एक तो जैसे ग्रीवी अग्रीवी को दूर करना उप भोग के ढंग को सही करना सवास् और उसके बाद दोस्तों हमारे पास रियो घोषना या प्रिथी चार्टर को अपनाया जाना प्रिथी समिलन की एक महान उपलगदी है प्रारंब में संव्त राज्य अमरिका रियो घोषना से सहमत नहीं था किन्तु बाद में उसने भी घोषना पर हस्ताक्सर कर दिये ये चीज भी हमें याद रखना जुरूरी है दोस्तो इस घोषना पर 182 देशों दोबारा हस्ताक्सर किये गए थे इस घोषना में 27 सिध्धान्त है आगे दोस्तो हमारे पास काफी इंपोर्टेंट वो है क्योटो प्रोटोकॉल 1997 के जपान के क्योटो सहर में भूम अंडलिय ताप बृद्धी को रोकने के लिए एक अंतराष्टी समयलन का आयूजन किया गया था अब दोस्तो इसमें से ये कोशन आ सकता कि जो क्योटो प्रोटोकॉल है वो क्यों स्थापिज की गई थी तो उसका उदेश्य था दोस्तो भूम अंडलिय ताप बृद्धी को रोकने के लिए इस समयलन में 141 देशों ने भाग लिया था और दोस्तो इसका जो मुख्य उदेश से था वो क्या था पांच वर्षों के लिए 6 प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों को कम करना था और वो कौन कौन सी थी दोस्तो एक थो थी कारवन डाई आकसाइड दूसरी थी मेथेन तीसरी नाइटरस अकसाइड फिर सलफर कलोराइड फिर है कलोरो फलोरो कारवन फिर है हाइडरो कलोरो फलोरो कारवन तो ये हमारी 6 गैसे थी इनके उतसरजन को कम करना इसका लक्से थ और इसके अंदर किया दोस्तों वह भी हम देख लेते हैं कि जो पहली अवदी थी दोस्तों वह कितनी थी 2008 से लेके 2012 तक थी और उसके बाद दोस्तों इसकी जो अवदी थी उसे बढ़ा दिया गया था और वह कितनी होके नहीं हो गए थी दोस्तों 2013 से लेके 2020 तक हो गई थी अब आगे बात करते हैं दोस्तों हम पहले से समझोता 2015 ये दोस्तों हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें से पहले कोशन आ चुके हैं और आगे भी इसमें से कोशन आने की संभावना है इस एतिहासिक समझोते को 2015 में जलवायू परिवर्तन पर साइंट राष्टर कन्वेंशन फरेमवर्क यानि कि जिसे हम C-N-F-C-C कहते हैं उस दुरान अपनाया गया था तो सबसे पहला जो कोशन बनता है दोस्तों यही बनता है कि 2015 में से अपनाया गया था और इसे दोस्तों COP21 के नाम से भी जाना जाता है और इसके अंदर और क्या खास बाते हैं वो हम देख लेते हैं सभी देशों को वैस्विक तापमान को और ध्योगी की करण से पुरो के इस तरह से 2 डिगरी से अधिक नहीं बढ़ने देना था यानि कि सभी देशों को ये बहुत ध्यान रखना था कि उनके जो भी कार खाने वेगरा है वो ध्योग है उनके दवारा जो तापमान है 2 डिगरी से ज़्यादा नहीं बढ़ने देना है और इसके अंदर क्या था दोस्तों 1.5 डिगरी से नीचे रखने के लिए इसके प्रियास करना था ये इसका काफी important point है दोस्तों इसमें से question पहले आ चुका है इसी point से question पहले आ चुका है और आगे हम बात करें दोस्तों अगर आप चाहे तो ये यहाँ पर पढ़ सकते जैसे थोड़ी और हमने चीज़े दी हुई है और उसके बाद दोस्तों हमारे पास National Action Plan on Climate Change NAPCC 2008 ये दोस्तों ये इंडिया का प्लान है इसके अंदर हम देखते क्या था जलवायू परिवर्तन पर राष्टिय कार्यकरम योजना यानि की NAPCC को उपचारिक रूप से 30 जून 2008 को लागू किया गया था यह उन संसाधनों की पहचान करता है जो विकास के लक्षे को प्रोचसाहित करते है साथ ही जलवायू परिवर्तन पर विमर्श के लाभों को प्रभाव साली रुप से प्रस्तुत करता है और इसके अंदर दोस्तों जो मुख्य चीज है मुख्य इसके आठ मीशन है दोस्तों तो वो आठ मीशन हमें एक बार देह लेते हैं इसका एक तो है राष्टी सोर मीशन और फिर है विक्सित उर्जा दक्सता के लिए राष्टी मीशन फिर है सूज सत्थिर निवास पर राष्टी मीशन फिर है राष्टी जल मीशन और इस तरह से दोस्तों यह आठ मीशन है आठ अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमार चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो दोस्तो स्योर नेट और जार्फ लेने के लिए आप हमारा पेड़ को करना लग है इसके साथ साथ दोस्तों आपको इस कोर्स के अंदर लाइव मोग टेस्ट मिलेंगे अगर आपका किसी भी तरह कोई सवाल जवाब होता तो आप हमें वर्सक्राइब पूछ सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ओल्ली एर कोर्शन पेपर सैकेंड भी द करसे अगर होतारी दोस्तों हमें आपका किसी भी दापको ओल्ली मोग गुզ तरह करते हैं इस साथ उसके साथ ज Tao को